हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना यूनिट 3, जो कि data structure का हम लोग वन शॉट मैराथन कर रहे हैं। तो इस यूनिट का नाम है हमारा SEARCHING and sorting. तो इस एक वन शॉट वीडियो में हम लोग पूरा SEARCHING, SORTING और साथ ही साथ जो HASHING होता है उसको इस एक वीडियो में फुल एक्सप्लेन करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे SEARCHING कि SEARCHING क्या होता है और इसके क्या क्या टाइप्स होते हैं। उन टाइप्स को हम एग्जाम्पल थ्रू समझेंगे कि उनको कैसे यहाँ पे सॉल्व करना है। अगर आपको एक एक वीडियो देखना है किसी SEARCHING या SORTING की तो वो भी चैनल पेज पर अवेलेबल है, आप एक एक पार्ट जो जितने भी इसके टाइप्स हैं वो भी देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हम इस एक वीडियो में, जो कि हमारा जितना लंबा वीडियो जाए इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, हमें पूरा इसमें कवर करना है इस यूनिट को। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना SEARCHING से। तो SEARCHING क्या होता है सबसे पहले ये देखते हैं। Searching is an operation or a technique that help to find the place of a given element or the value in the list. Any search is the said to successful or unsuccessful depending upon whether the element is being searched is found or not. Basically searching का मतलब यहाँ पे यही होता है, जैसे SEARCHING के नाम से ही पता चलता है किसी चीज़ को सर्च करना। तो हम लोग यहाँ पे क्या होता है कि हम किसी एलिमेंट या उसके प्लेस को किसी लिस्ट में सर्च करते हैं। तो जब सर्च करते हैं, अगर वो हमारा एलिमेंट मिल जाता है तो हमारा जो SEARCHING होता है वो सक्सेसफुल हो जाता है, अगर नहीं मिलता तो हमारा अनसक्सेसफुल SEARCHING कहलाता है। और क्या लिखा है यहाँ पे देखते हैं। Some of the standard searching technique that is being followed in data structure is listed given below. जो हमारी यहाँ स्टैंडर्ड टेक्निक यूज की गई है data structure में, उस के बारे में हम यहाँ बात करेंगे, जिसके हमारे यहाँ पे टाइप्स दे रखा है। हमारे पास है सीक्वेंशियल सर्च, जिसे हम लोग Linear search भी बोलते हैं, और उसके बाद इंडेक्स सीक्वेंशियल सर्च होता है और Binary search होता है। इन तीनों SEARCHING के बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। जो हमारा SEARCHING का पार्ट है, SORTING का पार्ट में तो हम SORTING के बारे में बात करेंगे, उसकी क्या क्या टाइप्स हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अपना जो सबसे पहला हमारा होता है सीक्वेंशियल सर्च, जिसे हम लोग Linear search भी बोलते हैं। तो हम लोग सबसे पहले इसका एक बार थोड़ा स्टेप देख लेते हैं, क्या क्या यहाँ पे स्टेप फॉलो करने के लिए बोला है, फिर चलते हैं अपने एग्जाम्पल पे। तो यहाँ पे हमारा क्या बोला, in this the list or array is traversed sequentially and every element is checked. For example linear search. Linear search is implemented using following step. हमारा ये स्टेप है। यहाँ पे बेसिकली क्या किया जाता है कि सब एलिमेंट को एक एक करके यहाँ पे चेक किया जाता है। तो सबसे पहला स्टेप यहाँ पे दिया गया है, read the search element from the user. हमें किसी एलिमेंट को सर्च करना है तो रीड तो करना पड़ेगा, बिना रीडे हमें तो पता चल नहीं जाएगा। तो स्टेप 2 में हम क्या है, compare the search element with the first element in the list. हमें क्या करना है, जो एलिमेंट हम सर्च करना चाहते हैं हम उसको पहले से कंपेयर करेंगे। फिर क्या होगा, हमें if both are match then display given element is found. अगर वो मैच कर जाता है तो हमें बोल देना कि एलिमेंट फाउंड हो गया, हम वहां से फंक्शन को टर्मिनेट कर देंगे।
स्टेप 4 में क्या है, अगर वो मैच नहीं करता, if both are not match then compare search element with next element. अगर कंपेयर मतलब वो मैच नहीं करता तो हम जो नेक्स्ट एलिमेंट है हम उससे कंपेयर करेंगे। और इसी तरह स्टेप हम क्या होगा कि repeat step 3 fold until the search element is not found, तब तक हमें ये करते रहना है। If last element in the list also does not match then display element is not found. जब अगर लास्ट तक में भी हमें एलिमेंट नहीं मैच करता किसी एलिमेंट से तो हम वहाँ पे बोल देंगे कि जो हमारा एलिमेंट नहीं फाउंड करता यहाँ पे, क्योंकि हमारे सर्च में वो नहीं मिला। सिक्वेंशियल का सर्च यहाँ का सीधा सा मतलब यही था कि हम लोग एक एक करके एक एक से कंपेयर करते हैं। या ये जो मेथड होता है लॉन्ग मेथड होता है, कभी कभी ये इजी भी हो जा सकता है, इसकी जो कम टाइम कम्प्लेक्सिटी है वो कम भी हो जाती है अगर वो एलिमेंट हमें पहले ही मैच कर गया। ये हमारा कंप्लीट हुआ यहाँ पे सिक्वेंशियल सर्च। इसको हम लोग एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। तो यहाँ हमने क्या किया, हमारे पास एक हम यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिए, हमारे पास जो लिस्ट है, लिस्ट हमने ये लिस्ट ले ली एलिमेंट की। हमारे पास लिस्ट में एलिमेंट है जो 65, 20, 10, 55, 32, 12, 50, 99। हमारे पास ये लिस्ट है। हमने क्या किया, हमने इसमें सबसे जो हमें सर्च क्या करना है, सर्च एलिमेंट हमारे पास 12 है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे 12 को सबसे पहले एलिमेंट से जो हमारा 65 है उससे कंपेयर किए, वहाँ पे हमारी मैचिंग नहीं हुई तो हम आगे बढ़ गए, हमने उसको नेक्स्ट से कंपेयर किया, वहाँ पे भी हमारी मैचिंग नहीं हुई, फिर हम आगे बढ़ गए, हमने फिर आगे हमारा 10 एलिमेंट है हमने उससे कंपेयर किया, फिर भी वहाँ पे मैचिंग नहीं हुई, फिर हम आगे बढ़े 55 हुआ हमारा, 55 भी हमारा नहीं मैच करता, फिर हम नेक्स्ट एलिमेंट से कंपेयर करेंगे, नेक्स्ट एलिमेंट हमारा फिर 32 है, हमने उससे कंपेयर किया तो वहाँ पे भी हमारा जो 12 मैच नहीं करता। फिर हम जब उसके नेक्स्ट एलिमेंट में पहुँचते हैं तो हमारा क्या होता है, 12 और 12 यहाँ पे मैच कर गया। तो यहाँ पे क्या होगा, हमने शो कर दिया कि हमें एलिमेंट फाउंड हो गया जिसकी इंडेक्सिंग नंबर वैल्यू है इंडेक्स 5 पे हमारा 12 की वैल्यू हमें फाउंड हो गई। तो ये हमारा कंप्लीट हुआ टोटल जो हमारा Linear search है, जिसे हम लोग सिक्वेंशियल सर्च बोलते हैं, ये यहाँ से कंप्लीट होता है। अब देखते हैं इसके बाद हमारा आता है इंडेक्स सिक्वेंशियल सर्च। जो हमारा इंडेक्स सिक्वेंशियल सर्च है ये सेम एज हमारा Linear search जो हमारा सिक्वेंशियल सर्च है उसी की तरह है, लेकिन इसमें जो इसका क्वेश्चन होता है इसके पहले हमें थोड़ा सा इसमें इंडेक्सिंग करनी पड़ती है, तो वो चीज़ हम यहाँ पे आके देखते हैं। तो हम यहाँ पे देखेंगे हमें क्या है, in this searching method first of all an index file is created. हमें सबसे पहले एक इंडेक्स फाइल क्रिएट करना पड़ता है that contain some specific group और division of required record. When the index is obtain then the partial indexing taking less time causes it located specific group. अभी इसकी हम एग्जांपल के थ्रू एकदम समझ में आता है कि इसको कैसे करते हैं। हम यहाँ पे डायरेक्ट इस जो इंडेक्स सिक्वेंशियल सर्च है हम इसके डायरेक्ट पहुँचते हैं एग्जाम्पल पे, क्योंकि हमें सिक्वेंशियल सर्च हमने पढ़ लिया इसके ऊपर, तो अब हमें ज़्यादा इसमें ज़रूरत नहीं, हमें मेन समझना है कि इंडेक्सिंग कैसे करना है, तो वो चीज़ हमें समझ में आएगी एग्जाम्पल से। हम आ गए एग्जाम्पल पे अपने, ये हमारा एग्जाम्पल है। हमने यहाँ पे क्या की, एक लिस्ट हमारे पास है, ये हमारे पास लिस्ट जो है 9 एलिमेंट की है, जो 0 से 8 तक इसमें इंडेक्सिंग की गई है, यहाँ से लेके यहाँ तक हमारी लिस्ट है।
सबसे पहले हम यहाँ पे करते क्या हैं, सबसे पहले हमें यहाँ पे करना है जो एलिमेंट की लिस्ट हमें दी गई है उसे बराबर भागों में बांटना है। जितने से ज़्यादा भाग, मतलब जितने ज़्यादा से ज़्यादा भागों में आप उस लिस्ट को बांट सकते हैं आप उनको बांट लीजिए। तो हमने यहाँ पे क्या किया, हमने यहाँ पे 9 एलिमेंट है टोटल, तो हमने यहाँ पे 3 3 में डिवाइड कर लिया। यहाँ से लेके यहाँ पर हमने 3 में डिवाइड कर लिया, यहाँ से लेके यहाँ तक हमने 3 में डिवाइड किया, यहाँ से लेके यहाँ तक हमने 3 एलिमेंट ले लिया। ये हमारे 3 ग्रुप हो गए। यहाँ पे ग्रुप की साइज क्या मिली हमें, ग्रुप की साइज यहाँ पे देखिए लिख रखी मैंने 3 मिल गई। यहाँ पे हमने 3 ग्रुप ले लिए। अब इसके बाद क्या करना है, हमें फिर से एक नया इंडेक्स जनरेट करना है। उसमें हमें क्या करना है, तीनों जो हमारे नए ग्रुप बने हैं उनके फर्स्ट फर्स्ट एलिमेंट, मतलब 12 और जब 12 ये वाला इसके ग्रुप का 21 और इस जो ग्रुप का 57, इन एलिमेंट की हमें इंडेक्स ले लेनी है। तो हमने यहाँ पे ले ली 0 3 6, ये एलिमेंट हमने यहाँ से उठा लिया। तो ये हमारा क्या हुआ, एक जो हमारा फर्स्ट फर्स्ट एलिमेंट है तीनों ग्रुप से हमने ले लिया। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम फिर से यहाँ पे लगा देंगे अपना जो फिर से इंडेक्सिंग कर देंगे यहाँ पे, क्योंकि इंडेक्सिंग 3 एंड 6 है तो ये हमारी इंडेक्सिंग सही नहीं है, तो हम इसको एक बार इसकी इंडेक्सिंग सही करेंगे। यहाँ पे हमने क्या कर दिया, 0 1 2, हमने नई इंडेक्सिंग यहाँ पे क्रिएट कर दी। अब इसके बाद क्या होगा, अब यहाँ पे हमारे जो एलिमेंट्स मिल जाएंगे, जो हमारे 0 की एलिमेंट हमारे पास 12 है, हमारा 3 का जो एलिमेंट है वो 21 है, और जो हमारा 6 का एलिमेंट है वो 57 हमने यहाँ पे रख लिया। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, हम अब जो है सीक्वेंशियल सर्च, जो हमारा Linear search है, हम उसको यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। तो अप्लाई जब करेंगे तो हमें क्या होगा, हमने सबसे पहले हमें हमारे यहाँ पे सर्च क्या करना है, हमारे पास की एलिमेंट जो हमारे पास है वो 28 है, हमने ये 28 यहाँ पे ले लिया हमारे पास की एलिमेंट। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम इसको कंपेयर करेंगे फर्स्ट एलिमेंट से। जैसे हमने Linear search में पढ़ा है कि हमें एक से ले एक तरफ से सर जो कंपेयर करते आगे की ओर बढ़ते जाना है। तो हमारे पास 3 एलिमेंट हैं, 12, 21 एंड 57। तो सबसे पहले हम कंपेयर करेंगे 12 से। 12 से जब कंपेयर किया हमने, तो 12 से कंपेयर करने के बाद पता चला हमें कि 12 की वैल्यू हमारी जो की एलिमेंट से छोटी है और मैच भी नहीं कर रही है। तो हम क्या करेंगे, हम आगे बढ़ जाएंगे। हम आगे बढ़े, हम 12 से आ गए सीधा 21 पे। 21 पे आए तो 21 से हमने फिर कंपेयर किया। जब 21 से हमने कंपेयर किया 28 को, तो 28 हमारा क्या आता है, स्मॉल आता है की एलिमेंट से। की एलिमेंट जब हमारा स्मॉल हो गया तो हम आगे बढ़ जाएंगे। हम आगे बढ़े, हमारा जो नेक्स्ट एलिमेंट था 57, हमने 57 से कंपेयर किया। जब 57 से कंपेयर किया तो हमें ये तो पता चला कि ये मैच नहीं करता, और साथ साथ हमें ये भी पता चला कि जो 57 है वो ग्रेटर है हमारे की एलिमेंट से। तो जब ग्रेटर है तो हम अब यहाँ पे रुक जाएंगे। जैसे ही हमें ग्रेटर वैल्यू की एलिमेंट्स मिल जाएगी हम वहाँ पे स्टॉप कर जाएंगे। स्टॉप करके हम उसके पिछले वाले ग्रुप में Linear search अप्लाई कर देंगे। हम उसके पिछले वाले ग्रुप में जो हमारा ग्रुप, हमारा सेकेंड ग्रुप है, ये 21, 28 एंड 36, इस ग्रुप में हम ये जो मेथड हमारा Linear search है इसको अप्लाई करेंगे। अब इसको हमें पता चल गया कि इस ग्रुप में एलिमेंट है, क्योंकि इस इसके आगे और इसके पीछे, तो हमें इतना जानकारी मिल गई कि इतने के बीच में ही ये जो हमारा नंबर है एग्जिस्ट करता है। तो अब इतने में हमारे 3 एलिमेंट हैं, तो हम यहाँ पे अपना Linear search अप्लाई करेंगे और कि हमने पहले से 21 से कंपेयर किया, फिर दूसरे एलिमेंट 28 से कंपेयर किया, तो 28 से कंपेयर करने के बाद हमें यहाँ पे मिला कि 28 is equal to 28, हमारी जो कंडीशन ट्रू हो गई और यहाँ पे हमें एलिमेंट फाउंड हो गया। तो ये टोटल हमारा हो गया इंडेक्स सीक्वेंशियल सर्च। तो बेसिकली यहाँ पे जो इंडेक्स ऐड किया गया है स्टार्टिंग में, ये स्टार्टिंग में जो इंडेक्स हमें फॉर्म करना पड़ता है, बनाना पड़ता है, इसी के लिए यहाँ से इसका नाम भी पड़ा कि ये इंडेक्स सीक्वेंशियल सर्च हो गया। तो ये हमारा यहाँ से कंप्लीट हुआ इंडेक्स सीक्वेंशियल सर्च। इसके बाद हम आते हैं अपना Binary search. Binary search बहुत इंपॉर्टेंट होता है और ये इसके जो प्रोग्राम होते हैं ये भी क्वेश्चन में पूछे जाते हैं और साथ ही साथ थ्योरेटिकल तो इसका हमेशा पूछा जाता है और इसके क्वेश्चन भी आते रहते हैं एग्जाम में 10 नंबर में। तो अब हम यहाँ पे देखते हैं कि जो बाइनरी सर्च की जो स्टेप्स हैं, क्या डिफिनीशंस हैं, वो देखते हैं सबसे पहले। तो बाइनरी सर्च का जो सबसे पहला स्टेप है, step 1, read the search element from the user. ये तो हर सब में सेम ही रहता है, हमें रीड तो करना ही है। फिर उसके बाद क्या करना है, find the middle element in the sorted list. अब यहाँ पे सबसे आपको एक डिफरेंस की जानना बहुत ज़रूरी है कि जो हमारा Linear search होता है वो हमारा हमेशा जो होता है अनसॉर्टेड या सॉर्टेड कोई भी एलिमेंट की लिस्ट हो हमें वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन जो हमारा बाइनरी सर्च होता है, बाइनरी सर्च हमेशा सॉर्टेड एरे में ही यूज होता है। अगर बाइनरी सर्च किसी भी एरे में यूज करना है, किसी लिस्ट में अगर लगाना है, तो सबसे पहले वहाँ पे ज़रूरी है कि हमें सॉर्टिंग एलिमेंट की करनी पड़ेगी। हमें जो एलिमेंट्स हैं, जो लिस्ट है, जो एरे दी गई है, उसको हमें सॉर्टेड फॉर्म में रखना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे देख लें कि find the middle element in the sorted list. फिर उसके बाद क्या करना है, step 3, compare the search element with the middle element. हमें यहाँ पे क्या होगा, हमने मिडिल एलिमेंट को फाइंड किया और उससे हमें कंपेयर करेंगे जिस एलिमेंट को हम सर्च करना चाहते हैं, हम उसको कंपेयर करेंगे। If both are match then display given element is found and terminate the function. अगर वहाँ पे हमारा जो एलिमेंट है वो मैच कर गया तो हम यहाँ पे बोल देंगे कि एलिमेंट हमारा फाउंड हो गया और हम यहाँ से फंक्शन को टर्मिनेट कर देंगे। अगर वहाँ पे नहीं match, if both are not match then check whether the search element is smaller or larger than middle element. अगर हमारा वहाँ पे फाउंड नहीं होता तो हम वहाँ पे फिर ये चेक करेंगे कि जो हमारा एलिमेंट है वो मिडिल एलिमेंट से स्मॉलर है कि लार्जर है। तो हम यहाँ पे ये चेक करेंगे। If search element is smaller than middle element, अगर जो हमारा सर्च एलिमेंट है वो मिडिल एलिमेंट से छोटा है तो हम क्या करेंगे, स्टेप 2, 3, 4 एंड 5 ये हम अप्लाई करेंगे लेफ्ट साइड में, हम उसको लेफ्ट साइड में अप्लाई करेंगे और अगर वही हमारा जो मिडिल एलिमेंट है वो अगर स्टेप 7 में हम ये चीज़ देखेंगे कि अगर वो मिडिल एलिमेंट जो से अगर ग्रेटर है तो हम स्टेप 2 2 3 4 हम 5 जो है ये हम राइट साइड जो हमारी राइट साइड लिस्ट में एलिमेंट्स बचे हैं हम उसमें अप्लाई करेंगे। And repeat the same process until the find search element in the list is found हो जाए। तब जब तक हमारा एलिमेंट फाउंड ना हो जाए तब तक हमें ये स्टेप अप्लाई करना है। If element is also does not match any element, तो हमें क्या करना है, वहाँ से ये शो कर देना है कि element is not found in this list. ये चीज़ हमें वहाँ पे शो, क्योंकि अगर हमें एलिमेंट मिलता ही नहीं है लिस्ट में तो हम यहाँ पे ये शो कर सकते हैं कि हमें एलिमेंट मिला ही नहीं और हमने वहाँ पे शो कर दिया कि एलिमेंट is not found. अब इसको हम समझते हैं एग्जाम्पल से। एग्जाम्पल के थ्रू मेन इसका जो देखिए स्टेप तो एक थ्योरेटिकल पार्ट हुआ है वहाँ पे लिख गया, लेकिन जो ये क्वेश्चंस आते हैं ये क्वेश्चंस एग्जाम्पल के थ्रू आते हैं, तो आपको एग्जाम्पल आना बहुत ज़रूरी है। तो अब और एग्जाम्पल आप समझ गए तो आपको जो थ्योरी लिखनी है, जो स्टेप लिखने हैं उसमें कोई प्रॉब्लम होनी ही नहीं है। तो हमने यहाँ पे देखा सबसे पहले हमारा जो स्टेप 1 आता है। स्टेप 1 में हमें क्या करना है, हमें सब पहले यहाँ पे दिया गया है कि जो हमें एलिमेंट सर्च करना है वो है 80। हमें 80 एलिमेंट जो है उसको सर्च करना है। तो अब हमारे पास एक लिस्ट दी गई, लिस्ट हमारे पास क्या है, ये हमारे पास लिस्ट है जो 9 एलिमेंट्स की लिस्ट है, 10 12 20 32 50 55 65 80 99। अब ये यहाँ पे देख लीजिए, ये जो हमारे पास लिस्ट प्रोवाइड की गई है ये सॉर्टेड लिस्ट है, ये अनसॉर्टेड लिस्ट नहीं है, क्योंकि जो बाइनरी सर्च है वो अनसॉर्टेड लिस्ट में वर्क नहीं करता है। तो ये चीज़ हमने यहाँ पे देखी। अब हमने क्या करेंगे, सबसे पहले हम अपना मिडिल एलिमेंट फाइंड करेंगे। तो मिडिल एलिमेंट हमने फाइंड किया, जो मिडिल एलिमेंट हमारे पास है वो हमारा है 50। तो 50 है तो हमने 50 से कंपेयर किया 80 को। जब 80 को हमने कंपेयर किया तो हमारा मैच तो नहीं हुआ, मैच नहीं हुआ तो अब हमें ये देखना है कि जो हम समझो सर्च एलिमेंट कर रहे हैं, जो इस एलिमेंट को हम सर्च कर रहे हैं वो 50 से छोटा है कि बड़ा। अब देखिए जब बड़ा हमें मिल गया कि जो यहाँ पे 80 हमारा ग्रेटर है 50 से, तो हम जो राइट साइड है इस लिस्ट में अब मिडिल एलिमेंट फिर से फाइंड करेंगे। तो हमारी ये पीछे की जितनी लिस्ट है इसको तो हम पीछे ही छोड़ देंगे, इससे कोई हमें मतलब ही नहीं है क्योंकि उधर हमें वैल्यू मिलनी ही नहीं है। तो अब हम आगे बढ़ें तो हमने हमारे पास एक लिस्ट मिली, हमारे पास ये 4 एलिमेंट की लिस्ट मिली 55 65 80 99। तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम फिर से यहाँ पे मिडिल एलिमेंट फाइंड करेंगे। मिडिल एलिमेंट फाइंड करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास जो मिडिल एलिमेंट आएगा वो 65 हमें यहाँ पे फाइंड हुआ, क्योंकि यहाँ पे 4 एलिमेंट्स हैं, तो 4 एलिमेंट्स हैं तो यहाँ पे हमने जब फार्मूला लगाएंगे तो हमारा जो इंडेक्सिंग आएगी वो 1 आएगी, 1.5 बनेगी। लेकिन यहाँ पे 1.5 जो हमारा केवल जो डिजिट्स लिए जाते हैं पॉइंट्स के बाद की वैल्यू हमें यहाँ पे नहीं ली जाती, क्योंकि हमें यहाँ पे जो नंबर्स यूज किए जाते हैं इंटीजर नंबर यूज किए जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो इंडेक्सिंग तो ये जो 6 मिली यहाँ पे, जो हमारा इसमें इसके थ्रू इंडेक्सिंग जो पुरानी इंडेक्सिंग है उसके थ्रू 6 इंडेक्सिंग है, तो 65 हमारा जो मिडिल एलिमेंट है हमने उससे कंपेयर किया 80 को। जब हमने 80 को कंपेयर किया तो हमें ये देखने को मिला कि जो 80 है वो फिर से ग्रेटर है, 65 से ग्रेटर। मैच तो किया ही नहीं, उसके साथ साथ हमें ये पता चला कि जो 80 है हमारा वो ग्रेटर है मिडिल एलिमेंट से। तो फिर हम राइट साइड ही चलेंगे, हम फिर से यहाँ पे राइट साइड ही चलेंगे। यहाँ पे भी हमने राइट साइड चला, फिर से यहाँ पे हम राइट साइड चलेंगे। तो राइट साइड जब चलें तो हमारे पास केवल जो लिस्ट बची वो लिस्ट हमारे पास 2 एलिमेंट की बची। तो 2 एलिमेंट की जब लिस्ट बची तो यहाँ पे क्या हुआ कि हम फिर से इसका मिडिल एलिमेंट फाइंड करेंगे। जब मिडिल एलिमेंट हमने फिर से फाइंड किया तो फिर से हमें यहाँ पे जो 80 है वो मिडिल एलिमेंट मिला, हमारा जो इंडेक्सिंग 7 है वो मिडिल एलिमेंट यहाँ पे मिला। हमने उससे कंपेयर किया कि 80 जो 7 इंडेक्सिंग पे एलिमेंट है उससे हमने 80 को कंपेयर किया तो यहाँ पे क्या हुआ, दोनों मैच कर गए। जब मैच कर गए तो हमने यहाँ पे शो कर दिया कि एलिमेंट हमारा फाउंड हो गया जो इंडेक्स 7 पे अवेलेबल है। तो यहाँ पे हमने यहाँ पे देखिए शो कर दिया इंडेक्स 7 पे हमारा जो एलिमेंट फाउंड हो गया। तो ये हमारा कंप्लीट हुआ बाइनरी सर्च। बाइनरी सर्च एकदम इजी सर्च होता है। बाइनरी सर्च क्या, आप अगर एक बार एग्जांपल समझ जाते हैं तो कोई भी SEARCHING कोई भी SORTING बहुत ही ईजिली सॉल्व होती है। तो ये हमने यहाँ पे देखा बाइनरी सर्च का एग्जाम्पल। अब हम लोग ट्रांसफर होते हैं सीधा SEARCHING से SORTING पे, क्योंकि SEARCHING हमने जो हमारे 3 पार्ट होते हैं SEARCHING के, linear search, index sequential search और बाइनरी सर्च हमने स्टडी कर लिया। तो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं SORTING. SORTING में हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि SORTING का जो डिफिनीशंस होती है, SORTING क्या होती है, हम ये चीज़ यहाँ पे समझेंगे। तो हमने सबसे पहले SORTING की कुछ डिफिनीशन यहाँ पे दे रखी है। Sorting refers to the operation और technique of arranging rearranging set of data in some specific order. यहाँ पे बेसिकली SORTING का मतलब यही होता है कि किसी भी जो एलिमेंट होते हैं, जो किसी भी लिस्ट में एलिमेंट होते हैं या किसी कोई रिकॉर्ड होता है, उनको हम अरेंज करते हैं। जैसे हम लोग अगर देखा जाए तो जो कॉलेज में या स्कूल्स में स्टूडेंट की लिस्ट होती है वो हमेशा अल्फ़ाबेटिकली हमारी अरेंज होती है या रोल नंबर के थ्रू अरेंज होती है। हमारा रोल नंबर जब बनता है तो वो अल्फ़ाबेट के थ्रू बनता है। तो वो क्या होता है, हम किसी उसको एक जो माइनर मतलब जो एक डिफाइंड माइनर में उसको रिप्रेजेंट करते हैं किसी को, जो एलिमेंट्स होते हैं, या उनको हम रीअरेंज भी करते हैं तो वो स्पेसिफिक ऑर्डर में हम लोग करते हैं, या अल्फ़ाबेटिकली करते हैं या रोल नंबर से करते हैं। वही चीज़ यहाँ पे SORTING में भी करना होता है, हम लोग रीअरेंज करते हैं एलिमेंट्स को। तो क्या होता है, the technique of sorting can be divided into two category. यहाँ पे दो कैटेगरी में बेसिकली डिवाइड की गई है। पहले की जो हमारी सॉर्टिंग होती है, एक हमारा पहला सॉर्टिंग होता है इंटरनल सॉर्टिंग और दूसरा हमारा होता है एक्सटर्नल सॉर्टिंग। तो इंटरनल सॉर्टिंग क्या होता है ये देखते हैं। If all the data that is to be sorted can be adjusted at a time in the main memory, the internal sorting method is being perform. Basically यहाँ पे क्या होता है, अगर एक ही टाइम में जो हमारा डाटा होता है, जो सॉर्टेड डाटा होता है, वो मेन मेमोरी में अगर सेव हो जाता है तो वो हमारा होता है इंटरनल सॉर्टिंग। लेकिन जो एक्सटर्नल सॉर्टिंग होता है, when external sorting क्या होता है, when the data is to be sorted can not be accommodate in the memory at the same time, some has to be kept in auxiliary memory such as hard disk, floppy disk, magnetic tape etc. Then external method is called, वहाँ पे परफॉर्म होता है हमारा। मतलब यहाँ पे बेसिकली यही करना है कि अगर एक बार में हमारा जो मेन मेमोरी में डाटा है वो स्टोर हो जाता है तो हमारा इंटरनल होता है, अगर नहीं हो पाता तो वो एक्सटर्नल सॉर्टिंग होता है। जो एक्सटर्नल सॉर्टिंग होता है इसका भी हम आगे पढ़ेंगे। जो हमारा merge sort होता है वो एक्सटर्नल सॉर्टिंग के अंदर आता है। तो ये हमारा सॉर्टिंग की हमने डिफिनीशन देखी। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा दे रखे हैं कि जो कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ जो sorting algorithm की क्या होती है, हमने यहाँ पे थोड़ा सा दे रखी है। इसका तो हम लोग अभी क्वेश्चन में देख लेंगे, यहाँ पे अच्छा एक बार देख ही लेते हैं। The complexity of sorting algorithm calculate the run time of a function in which n number of item are to be sorted. The choice for the which sorting method is suitable for a problem depend on several dependency configuration for different problem. The most noteworthy of this consideration are the time, the length of time spent in programming a specific sorting program. यहाँ पे बेसिकली यही बात की जाती है कि लेंथ जो टाइम का क्या, कितना टाइम किसी प्रोग्राम को बनाने में लगता है, या किसी जो मशीन में रन टाइम मेमोरी क्या यूज होने वाली है। यहाँ पे देखिए amount of memory necessary for running a program, और क्या होता रन टाइम जो किसी प्रोग्राम को रन करने में किसी मशीन में कितना समय लगता है, ये सब चीज़ हमारी आती है कॉम्प्लेक्सिटी में। तो यहाँ पे हमने दे रखा है बेस्ट केस क्या होता है, रोस्ट केस क्या होता है, एवरेज केस क्या होता है। बेस्ट का मतलब यही होता है अगर हमें जो जल्दी से हमारा प्रोग्राम रन करता है तो हमारा बेस्ट केस होता है, अगर एवरेज टाइम लेता है तो हमारा एवरेज केस हो जाता है, अगर ज़्यादा टाइम लेता है तो वो हमारा रोस्ट केस हो जाता है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखेंगे Bubble sort कि Bubble sort क्या होता है, हम इसके स्टेप्स देखेंगे और इसके एग्जाम्पल के थ्रू आपको फुली एक्सप्लेन करते हैं। तो Bubble sort होता क्या है, इसकी डिफिनेशन देखते हैं। Bubble sort is a algorithm, bubble sort is a sorting algorithm which is commonly used in computer science. Bubble sort is based on idea of repeatedly comparing pair of adjacent element element and then swapping their position if they exist in wrong order. तो यहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले हम इसका स्टेप देखते हैं कि स्टेप क्या क्या यहाँ पे दिया गया है। तो सबसे पहला जो स्टेप है हमारा, in an unsorted array of 5 element start with the first 2 element and sorted them in ascending order. हमें क्या करना है, हमें जो लिस्ट दी गई है अनसॉर्टेड लिस्ट, देखिए यहाँ सॉर्टिंग हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं, अनसॉर्टेड एलिमेंट को ही करेंगे, क्योंकि हमने वहाँ पे क्या देखा था, बाइनरी सर्च था वो, वहाँ SEARCHING में हमें सॉर्टेड एलिमेंट की ज़रूरत पड़ती थी, लेकिन सॉर्टिंग में थोड़ी ना सॉर्टेड एलिमेंट की ज़रूरत है, हम तो यहाँ सॉर्टिंग करने आए ही हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम दो स्टार्टिंग के दो एलिमेंट को ले उठाएंगे, उन दो एलिमेंट को हम उठाएंगे और उन दोनों को कंपेयर करेंगे। उनको हम अगर हमारा जो फर्स्ट एलिमेंट है वो सेकंड एलिमेंट से बड़ा है तो हम उन दोनों को असेंडिंग ऑर्डर में स्वैप कर देंगे। ये हमारा स्टेप 1 होगा। Compare the second and third element, हम इसी तरह थर्ड, सेकेंड और थर्ड को कंपेयर करेंगे, उनको भी स्वैप करेंगे। Compare third and fourth element, उनको भी स्वैप कर देंगे असेंडिंग ऑर्डर में। इसी तरह हम आगे जितने भी एलिमेंट हमारे पास दिए रहेंगे हम उनको आगे कंपेयर करते हुए दोनों को स्वैप करते हुए चले जाना। Repeat step 1 and 1 to 5 until no more swapping are required. हमें तब तक ये स्टेप अप्लाई करते रहना है जब तक हमें कोई स्वैपिंग फिर से करने की ज़रूरत ना पड़े। तो इसको हम समझते हैं एग्जाम्पल से। हम एग्जाम्पल पे ज़्यादा समय देखने की कोशिश करते हैं कि जिससे एग्जाम्पल एक प्रैक्टिकल नॉलेज है, और थ्योरेटिकल तो उसको आप एक बार आप देखेंगे तो वहाँ पे आपको याद करने में प्रॉब्लम होगी, लेकिन अगर आप जो न्यूमेरिकल जो इसके क्वेश्चन हैं उनको सॉल्व करना सीख गए तो आप उसकी थ्योरी लिखना तो आसानी से लिख सकते हैं। तो अब यहाँ पे हमने सबसे पहले देखिए क्या हमारे पास एक एग्जांपल हमने यहाँ पे ले रखा है। हमारे पास जो अनसॉर्टेड लिस्ट है 5 एलिमेंट की, हमारे पास 40, 10, 20, 30 एंड 50 ये हमारे पास यहाँ पे लिस्ट दी गई है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम इन दोनों एलिमेंट को कंपेयर करेंगे। यहाँ पे सब चीज़ मैंने लिख रखा है, आप बाद में इसको रिवीजन कर सकते हैं। आप ये PDF मैं जो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से इसको डाउनलोड करके बाद में रिवीजन कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे बता रहा हूँ ऐसे कि मैं यहाँ के पढ़ूंगा नहीं, क्योंकि जो लिखी चीज़ें वही सेम है, वही मैं बता रहा हूँ। यहाँ हम सब सबसे पहले क्या करेंगे, हम यहाँ पे दो एलिमेंट स्टार्टिंग के उठाएंगे, हम इन दोनों को कंपेयर करेंगे। हमने देखा कि जो 40 है वो ग्रेटर देन है 10 से। जब ग्रेटर है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इस दोनों को स्वैप कर देंगे। हम 40 की जगह 10 कर देंगे और 10 की जगह हम 40 कर देंगे। हम इन दोनों को स्वैपिंग कर दिया। फिर उसके बाद हम नेक्स्ट जब स्टेप में जाएंगे, हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ से थर्ड से और सेकेंड एलिमेंट लेंगे, जो हमारा सेकेंड और थर्ड एलिमेंट है हम उन दोनों को लेंगे। वहाँ पे हम वही सेम जो हमारा मेथड था वो हम लगाएंगे। हमने वही लगाया। हमारा यहाँ पे जब 40 हमारा जब ग्रेटर हो गया 20 से, तो हमने यहाँ पे फिर से स्वैपिंग कर दी है। हमने यहाँ पे स्वैपिंग किया और यहाँ पे हमारा 40 की जगह 20 आया और 20 की जगह हमारा 40 आया। उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप में गए, यहाँ पे हमने क्या किया, 40 और 30 जो हमारा थर्ड एंड फोर्थ एलिमेंट है इन दोनों को कंपेयर किया। इसमें भी हमारा 40 ग्रेटर दिखा। फिर हम यहाँ पे दोनों को स्वैपिंग कर देंगे। तो हमारे पास एक नई लिस्ट जो जनरेट हुई ये जनरेट हुई, लेकिन अभी हमें एक जो स्टेप लास्ट के एलिमेंट्स हमें कंपेयर करना बाकी है। हम यहाँ पे इसलिए कंपेयर करेंगे कहीं वो छोटे बड़े ना हो, इसलिए हमें कंपेयर करना जरूरी है। तो हम यहाँ पे कंपेयर करेंगे। जब हमने यहाँ पे कंपेयर किया 40 और 50 को, तो 40 और 50 को जब हमने कंपेयर किया तो हमारा जो 40 आया वो लेस देन आया 50 से, तो हम यहाँ पे स्वैपिंग नहीं करेंगे। जहाँ से स्वैपिंग करना रुक जाएगा वहीं से हमें जो लिस्ट मिल जाएगी वो सॉर्टेड फॉर्म में मिल जाएगी। तो ये हमारा क्या हुआ, ये कंप्लीट हुआ Bubble sort. Bubble sort देखिए बिल्कुल ईजी है, इसमें भी कुछ इधर उधर की याद करने की चीज़ नहीं है, बस सॉर्टिंग करना है, बस एक दूसरे से कंपेयर करते जाना है और हमारी सॉर्टिंग होती जाएगी एलिमेंट की। तो ये हमारा कंप्लीट हुआ Bubble sort. Bubble sort के बाद हम देखेंगे अपना इंसर्शन सॉर्ट। इंसर्शन सॉर्ट का हम पहले स्टेप देखते हैं क्या क्या यहाँ पे स्टेप्स दिए गए हैं। सबसे पहला स्टेप दिया गया है if it is the first element is already sorted return 1। क्या बोला है कि अगर सबसे पहला एलिमेंट सॉर्टेड है तो हमें जो रिटर्न 1 कर देंगे। हम उसके बाद क्या करेंगे, पिक एंड नेक्स्ट एलिमेंट, हमें नेक्स्ट एलिमेंट को कंपेयर कर उठाना है। Compare with all element in जो सॉर्टेड सब लिस्ट है, जो आगे की लिस्ट है उससे हम उस एलिमेंट को कंपेयर करेंगे। Shift all the element in the sorted sub list that is greater than the value be to be sorted. Insert the value, insert करेंगे वैल्यू को एंड रिपीट स्टेप, जो स्टेप हमारा 6 होगा, repeat until the list is sorted. हम इसको एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। यहाँ पे स्टेप दे रखे हैं, स्टेप पे थोड़ा आपको कम समझ आ रहा होगा क्योंकि यहाँ पे थोड़ा इसकी लैंग्वेज दूसरी तरह में लिख गई है। तो ये हम सबसे चलते हैं अपने सीधा, हम लोग आए अपने इंसर्शन सॉर्ट के एग्जाम्पल पे। तो इंसर्शन सॉर्ट के हमने एग्जाम्पल में आए तो हम यहाँ पे सबसे पहले क्या किया, हमारे पास ये लिस्ट दी गई है, ये हमारे पास लिस्ट दी गई है। तो हमने यहाँ पे क्या किया, हमने सबसे पहले एज्यूम करेंगे जो हमारा फर्स्ट एलिमेंट है, हम उसको सबसे स्टेप 1 में हम एज्यूम करेंगे, assume 85 is a sorted list. हमारी जो 80 हम एज्यूम करेंगे, यहाँ पे हम ये नहीं कह रहे हैं कि ये 85 हमारा सॉर्टेड सब लिस्ट है, लेकिन हम यहाँ पे एज्यूम करते हैं कि जो हमारा फर्स्ट एलिमेंट होगा वो सॉर्टेड लिस्ट होगा। तो हम उसके बाद क्या करेंगे, हम उस फर्स्ट एलिमेंट को क्या करेंगे, हम जो सेकेंड एलिमेंट है हम उससे कंपेयर करेंगे। हम जो फर्स्ट 85 को हमने क्या किया कि 85 is greater than 12, तो हम क्या करेंगे, जब हमारा 85 ग्रेटर आ गया, अगर स्मॉल आता, क्योंकि हम यहाँ पे सॉर्टेड लिस्ट अज्यूम कर रहे हैं, तो हमारा जो पहले का एलिमेंट है वो हमें स्मॉल मिलना चाहिए। तो हमने क्या यहाँ पे हमें क्या मिला कि जो 85 is greater मिला 12 से, तो हम क्या करेंगे, शिफ्ट it right, हम जो 85 को राइट साइड शिफ्ट कर देंगे। उसके बाद क्या करेंगे, हम उस 85 को नेक्स्ट एलिमेंट से कंपेयर करेंगे।
हमने क्या किया, हमने 85 को राइट साइड शिफ्ट कर दिया और उसकी प्लेस पे हमारा 12 प्लेस्ड हो गया। लेकिन उसके बाद हम क्या करेंगे, उस 85 को हम कंपेयर करेंगे फिर जो हमारा उसके बाद एलिमेंट 12, हमने 12 से कंपेयर किया जो हमारे सेकंड पोजीशन पे था, लेकिन उसके बाद हम थर्ड पोजीशन पे जो हमारा एलिमेंट है, हमारा थर्ड पोजीशन पे जो एलिमेंट है 59, तो हम 59 से 85 को कंपेयर किया। हमने जब यहाँ 85 को 59 से कंपेयर किया तो हमें फिर से जो 85 की वैल्यू जो बड़ी दिखी 59 से, फिर हमने 85 को जो है राइट साइड शिफ्ट कर दिया। जब राइट साइड शिफ्ट कर दिया तो फिर से हमारा जो 59 है और उसको हम 59 को कंपेयर करेंगे 12 से भी। अगर 12 से हम कंपेयर करेंगे तो हमें यहाँ पे अगर 59 हमें जो ग्रेटर मिलता है 12 से तो हम 85 की पोजीशन पे रख देंगे। लेकिन अगर वो स्मॉल मिलता है 12 से, 12 से अगर स्मॉल मिलता तो हम फिर से इन दोनों में 12 को राइट साइड भेज करके जो वैल्यू हमारी 59 की, अगर 59 से मान लो 9 होता तो वो हमारी 12 की पोजीशन पे जाती। लेकिन इस क्वेश्चन के अनुसार अगर हम चलें तो हमारी जो 59 की वैल्यू है वो हमारी 12 से ग्रेटर है, तो हम क्या करेंगे, हमने 85 की पोजीशन पे उसको प्लेस कर देना है। तो हमारे पास ये जो इतनी लिस्ट आ गई, ये सॉर्टेड लिस्ट मिल गई। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, फिर 85 को हम कंपेयर करेंगे जो नेक्स्ट एलिमेंट है 45 से। हमने 45 से जब कंपेयर किया तो फिर से हमें 85 ग्रेटर मिला और हम 85 को राइट साइड मूव कर दिए और उसके बाद हमने 45 को पुट किया 85 की प्लेस में। हमने 85 के प्लेस में जो उसको पुट किया, लेकिन हमने यहाँ पर यह देखा कि जो हमारा जो 45 की वैल्यू है वो हमारे 59 से स्मॉल आती है। मतलब कि जो जहाँ पे हमारा जो 45 की वैल्यू है वो स्मॉल है और 59 हमारा ग्रेटर है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, 59 को हम भी राइट साइड शिफ्ट करेंगे और हमारा जो 59 की प्लेस पे हमारा 45 है हम उसको वहाँ पे इंसर्ट कर देंगे। तो ये हमारे पास उसके बाद जो लिस्ट मिलेगी, जो पीछे की लिस्ट हमें मिलती जाएगी वो सॉर्टेड लिस्ट मिलती जाएगी। तो हमारे पास जो नई लिस्ट आई ये आई। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, 85 को हम फिर से कंपेयर करेंगे नेक्स्ट एलिमेंट से। जब हमने नेक्स्ट एलिमेंट से कंपेयर किया 72 से, तो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला, फिर से हमारा 85 ग्रेटर है, तो हम फिर से इसको राइट साइड मूव करेंगे और 72 को 85 की प्लेस पे इंसर्ट कर देंगे। और उसके बाद हमने उसके पीछे वाले एलिमेंट से देखा, जब 59 से हमने कंपेयर किया तो 72 बड़ा आता है, तो हमने वहाँ पे उसको जो 59 को राइट साइड मूव नहीं करेंगे क्योंकि 59 हमारा स्मॉल मिला। हमने उसको 72 की 85 के प्लेस पे पुट किया और हमारे पास एक नई लिस्ट जनरेट होती है 85 तक की, जो हमारी सॉर्टेड लिस्ट होगी। हमारे पास एक लास्ट एलिमेंट बचता है जो हमारे पास आता है 51। तो इस 51 को भी हम 85 से कंपेयर करेंगे। जब 85 से हमने इसको कंपेयर किया तो यहाँ पे फिर से हमें 85 ग्रेटर मिला। फिर से जब हमें 85 ग्रेटर मिला तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, 85 को राइट साइड मूव कर देंगे और 85 की प्लेस पे हम 51 को इंसर्ट कर देंगे। हम 51 को 85 के प्लेस में इंसर्ट किए, लेकिन हम उसके बाद हम पिछले एलिमेंट जो हमारा 51 से पिछला एलिमेंट 72 है, हम उसको भी कंपेयर यहाँ पे करेंगे। हम वहाँ पे जब कंपेयर किया तो हमने वहाँ पे देखा कि 72 हमारा बड़ा आता है 51 से, हमारा 72 जो 51 से बड़ा आया, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम 72 को राइट से ही मूव करके हम 51 को 72 की प्लेस में इंसर्ट कर देंगे। हमने 72 को इधर किया और यहाँ पे हमने हमारे पास 51 आ गया। लेकिन हम यहाँ पे फिर से देखेंगे कि जो हमारा 51 के पीछे का जो वैल्यू है वो हमारा ग्रेटर आ रहा है। तो हम यहाँ पे देखिए 59 जो हमारा ग्रेटर है 51 से, तो हम 59 को भी राइट साइड मूव करके 51 को 59 की प्लेस में इंसर्ट कर देंगे। जब हमने ये किया तो उसके बाद हमारा यहाँ पे आ गया 51, ये लिस्ट आ गई। लेकिन उसके बाद हमने कंपेयर किया कि 45 जो 51 के बाद पहले जो 45 वैल्यू है हमने उससे कंपेयर किया तो 45 हमें स्मॉल मिली और 51 हमें ग्रेटर मिला। तो हम यहाँ पे फिर से कोई जो मूवमेंट है एलिमेंट्स में वो नहीं अप्लाई करेंगे और यहाँ पे हमें जो लिस्ट मिल जाएगी वो सॉर्टेड लिस्ट यहाँ पे हमें मिल जाएगी। तो ये कंप्लीट हुआ हमारा इंसर्शन सॉर्ट। और इसकी जो ये थ्योरी यहाँ पे है, ये थ्योरी आपको स्टेप में अगर पूछता है तो आप ये चीज़ यहाँ पे लिख सकते हैं, वही चीज़ यहाँ पे मैंने बताई आपको, वही चीज़ वहाँ पे लिखी गई है। अब हम लोग देखेंगे Selection sort. Selection sort सबसे पहले हम लोग डिफिनीशन देखेंगे कि सिलेक्शन सॉर्ट होता क्या है और उसके बाद हम इसका एग्जांपल के थ्रू समझेंगे, इसका स्टेप टू स्टेप हम समझेंगे कैसे इसका ये यहाँ पे वर्क करता है। तो सबसे पहला स्टेप 1 हमारे क्या कहता है, select the first element of the list. हमें सबसे पहले हमें क्या करना है, जो फर्स्ट एलिमेंट है किसी भी लिस्ट का हमें उसे सेलेक्ट करना है। अब उसके बाद हम क्या करना है, compare the second element with the all other element in the list. हमें जो सिलेक्टेड एलिमेंट है, यहाँ पे मैंने शायद सेकंड बोल दिया, यहाँ पे सिलेक्टेड एलिमेंट जो है उसे हम कंपेयर करेंगे सभी एलिमेंट से, जितने भी लिस्ट में एलिमेंट्स हैं हम उससे उसको कंपेयर करेंगे। In every comparison if any element is found smaller than the selected element for ascending order, मतलब हम अगर असेंडिंग ऑर्डर के लिए वर्क कर रहे हैं तो if any element is found smaller than the selected element, मतलब कोई एलिमेंट हमें फाउंड होता है स्मॉलर जो हमारा फाउंड होता है जो हमारा सिलेक्टेड एलिमेंट से, then both are swapped, हम उस वैल्यू को स्वैप कर देंगे। स्टेप 4 में क्या करना है, repeat the same procedure with element in the next position in the list till the entire list is to be sorted. हमें तब तक ये करते रहना है जब तक हमारी लिस्ट सॉर्टेड ना हो जाए। तो हम सीधा पहुंचते हैं अपने एग्जाम्पल पे। हम एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझते हैं कि कैसे इसका जो हमारा मेथोडोलॉजी है कैसे यहाँ पे अप्लाई किया गया है, ये चीज़ हम यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे लिस्ट ले ली, हमारे पास 8 एलिमेंट की यहाँ पे लिस्ट है। हमने यहाँ पे 15, 20, 10, 30, 50, 18, 5, 45 ये हमारे पास एलिमेंट ले लिए हैं। सबसे पहले इटरेशन में हमें क्या करना है कि हमारा इटरेशन #1 जो चलेगा, हमारे पास कंडीशन क्या थी, जो हमारा सिलेक्टेड एलिमेंट है अगर वो ग्रेटर होता है हमारे नेक्स्ट एलिमेंट से, तो हमें वहाँ पे क्या करना है, स्वैपिंग करना है। मतलब वहाँ पे हम वहाँ पे स्वैप कर देंगे अगर ये कंडीशन हमारी ट्रू होती है तो। हम यहाँ पे सबसे पहले 15 को हमने फर्स्ट एलिमेंट को सिलेक्ट किया और हमने उसको नेक्स्ट एलिमेंट से जब कंपेयर किया तो यहाँ पे ये कंडीशन जो selected is greater than next element हमारा जो कंडीशन है वो यहाँ पे फॉल्स होती है, तो हम यहाँ पे स्वैपिंग नहीं करेंगे। हम फिर से नेक्स्ट एलिमेंट में पहुंचे, हमने फिर से वही कंडीशन लगाई 15 is greater than 10, यहाँ पे हमारी जो कंडीशन हुई वो ट्रू हो गई। ट्रू हो गई तो हम यहाँ पे स्वैपिंग अप्लाई कर दी, हमने 15 और 10 को स्वैप कर दिया। उसके बाद हम जब स्वैप हो गया तो हमें ये नहीं, हम क्या करें, हमेशा फर्स्ट एलिमेंट को ही लिस्ट में सेलेक्ट करेंगे, क्योंकि सिलेक्शन का नाम से ही पता चलता है कि हम यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं। तो हम सबको जैसे ही न्यू लिस्ट मिलेगी हमें हमेशा सबसे पहला एलिमेंट जो होगा उसी को हमें सेलेक्ट करना रहेगा। तो हमने फिर से 10 को सेलेक्ट किया और जो 10 को कंपेयर किया नेक्स्ट एलिमेंट जो हमारा 30 है, यहाँ पे कंडीशन फॉल्स होगी क्योंकि हमारा 10 ग्रेटर नहीं होता 30 से, तो हम आगे बढ़ जाएंगे। फिर हम उसी तरह कंपेयर करेंगे नेक्स्ट से, यहाँ पे भी हमारी कंडीशन फॉल्स मिलेगी, फिर हम यहाँ स्वैप नहीं करेंगे। फिर हम आगे के एलिमेंट से जो कंपेयर करेंगे वहाँ पे भी हमें कंडीशन फॉल्स मिलेगी। फिर हमने आगे 5 से कंपेयर किया, यहाँ पे हमें कंडीशन देखिए ट्रू मिल गई, क्योंकि यहाँ पे 10 जो ग्रेटर है 5 से, तो हम यहाँ पे फिर से स्वैपिंग कर देंगे। फिर से हमारे पास जो नेक्स्ट जो लिस्ट मिलेगी, नेक्स्ट एलिमेंट हमारे पास मिली ये न्यू, फिर हमने सबसे पहला एलिमेंट को यहाँ पे सेलेक्ट किया, फिर उसको हमने कंपेयर करेंगे आगे के जितने भी लिस्ट होंगे यहाँ पे एलिमेंट्स में, हमने वहाँ उसको कंपेयर करते हुए आगे की ओर चलते जाना है। तो हमने यहाँ पे देखिए ये हम एक इटीरेशन हुआ, हम एक जो एक इटीरेशन हुआ वो लगभग कंप्लीट हुआ हमारा कितने स्टेप में, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 9 लगभग स्टेप में हमारा जो इटीरेशन 1 कंप्लीट हुआ। इसी तरह हमें जो इटीरेशन सेकेंड है, जो सेम प्रोसेस हमने यहाँ पे किया वही सेम प्रोसेस जो इतने 9 स्टेप हमने यहाँ तक किए, यही सेम प्रोसेस हमें इटीरेशन हैशटैग 2 में भी करना है। ये हमारा 10 देखिए स्टेप यहाँ हो सकते हैं कि जो इटीरेशन हैशटैग जो हमारा 2 में कुछ स्टेप कम हो जाएं या कुछ ज़्यादा तो नहीं होंगे क्योंकि 8 एलिमेंट ही हैं, तो ज़्यादा तो 9 से ज़्यादा जो स्टेप होंगे हो ही नहीं सकते, लेकिन कुछ स्टेप कम हो सकते हैं, ये चांसेस कभी बन सकते हैं। तो लेकिन ये नहीं कि हमें एक ही स्टेप में एक ही जो हम इटीरेशन हैशटैग 1 में हमें टोटल सॉर्टिंग लिस्ट मिल जाएगी, क्योंकि ये जो प्रोसेस होता है थोड़ा लेंदी होता है। तो यहाँ पे देखिए क्या हुआ कि हमने इसको फिर से जब कंपेयर करते हुए ये कंडीशन हमने रखी थी कि selected is greater than next element, जब हमारा कंडीशन ट्रू होगी तो हम स्वाइप करने, इस कंडीशन को रखते हुए हम चलेंगे तो हमें यहाँ पे देखिए केवल हमें 10 में जब मिलता है 10 में ही कंडीशन यहाँ पे और जब एलिमेंट हम करेंगे तो ये 10 हमारा स्वैप होके यहाँ पे आ जाएगा। फिर इसी तरह हमारा जब इटीरेशन #3 में चलेंगे, सेम प्रोसेस। यहाँ पे मैं थोड़ा सा हमें टाइम को कम यूज करना, क्योंकि टाइम हमारा ज़्यादा जा रहा है, इसलिए हम इसको थोड़ा मैं रफली बता दे रहा हूँ कि यही सेम प्रोसेस यहाँ पे जो नेक्स्ट इटीरेशन में करना है। आप एक बार इसको एक इटीरेशन में अप्लाई करके देखिएगा, सेम आपका जो इटीरेशन होगा वो आ जाएगा। एग्जाम में आपको ये इटीरेशन कंप्लीट आप बता दीजिए जो इटीरेशन फर्स्ट है, उसके बाद आप अपने से इसको सॉर्टेड फॉर्म में एक एक एलिमेंट को स्वाइप करते हुए लाते जाइएगा, आपको एग्जामिनर फुल मार्क्स दे देगा। तो हमने फिर उसके बाद हमें क्या, हमें वही सेम प्रोसेस जो 9 स्टेप थे उसको हम इस इटीरेशन #2 में अप्लाई करेंगे तो हमारे यहाँ पे सेकेंड एलिमेंट 10 आएगा, फिर हमारा 15 आ जाएगा, 18 आ जाएगा, 20 आएगा और फिर 30 आएगा और 45 50 हमारे पास जो लिस्ट सॉर्टेड मिल जाएगी। यही सेम स्टेप यहाँ फॉलो करना है। अगर मैं यहाँ बताने चलूँ तो ये पूरा एक एक स्टेप लेके लगभग 20 मिनट में टोटल स्टेप हमारा यूज होगा, टाइम कंज्यूमिंग होगा। ये हमारा एक का आप कह सकते हैं कि हमारा रोस्ट केस में ये वाले सॉर्टिंग आ सकती है। तो हम चलते हैं हमारा जो नेक्स्ट सॉर्टिंग है क्विक सॉर्ट। क्विक सॉर्ट हम लोग देखेंगे, इसका नाम ही क्विक है तो ये थोड़ा सा क्विक सॉर्ट करता भी है नाम से ही। देखिए यहाँ पे जितने भी जो इनकी टर्मिनोलॉजीज यूज की गई है इनकी कुछ ना कुछ खासियत से ही यहाँ पे यूज की गई है। तो ऐसा नहीं है कि नाम से इनमें कुछ फर्क नहीं पड़ता। नाम से आप यहाँ पे ये भी समझ सकते हैं कि आप अगर माइंड में थोड़ा सा सोचना चाहते हैं कि कौन सा सॉर्टिंग होगा क्विक में, तो ये चीज़ें यहाँ आप कर सकते हैं। तो हमने क्विक सॉर्ट को देखते हैं। In quick sort algorithm parsing of the list is perform using following step. मतलब जो हमारी पार्सनिंग होती है लिस्ट की वो यहाँ पे सब ये स्टेप हैं, हमने स्टेप देखते हैं। Consider the first element of the list as pivot. हमें सबसे पहले क्या है, जो हमारा फर्स्ट एलिमेंट होगा लिस्ट का, हमें उसे कंसीडर करना है पाइवोट, हमें उसे नाम ही देना है पाइवोट। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, स्टेप 2 हमारा कहता है define two variable I and j। हमें टू वेरिएबल यहाँ पे डिफाइन करना है। Set I and j to be first and last element in the list respectively. हमें आई और जे को first and last element show करना है लिस्ट में। हमने जो सबसे पहला एलिमेंट था उसको तो हमें पायोट बोल देना है, लेकिन उसके बाद जो एलिमेंट बचेंगे उनमें हम फर्स्ट लास्ट अप्लाई करेंगे। फिर हमें क्या करना है, increment I until list I is greater than pivot then stop. जब हमारी लिस्ट आई जो होगी वो ग्रेटर हो जाए पायोट जो हमने दे रखा है सबसे पहला एलिमेंट, तो हमें वहां पे स्टॉप कर देना है। और हमें जो लास्ट एलिमेंट जे है हमें उसको डिक्रीमेंट करना है until the list j is less than pivot. हमें तब तक उसमें को डिक्रीमेंट करते आना है जब तक हमारी वो पायोट से वैल्यू हमारी जो जे की है वो कम ना हो जाए। If I is greater, जो I is less than j, then exchange list I and list j। अगर हमारी आई की वैल्यू जब दोनों स्टॉप हो जाए उसके बाद हमारी अगर आई और जे की वैल्यू हमारी आई स्मॉल हो जाए जे से, तो हमें उन दोनों को स्वैप कर देना है। Repeat step 3, 4 and 5 until I is greater than j, exchange the pivot element with the list j। फिर उसके बाद अगर हम ये हमें मिल जाती है कंडीशन I greater हो जाता है जे से, तो वहाँ पे हमें पायोट को स्वैप कर देना है लिस्ट जे से। अब हम लोग इसका एग्जाम्पल देते हैं। हमने यहाँ पे एक लिस्ट ले ली, हमारे पास लिस्ट है 53814627, ये हमारे पास लिस्ट है। हम सबसे पहले यहाँ पे क्या करेंगे, हम सबसे पहला एलिमेंट जो होगा हम उसे पायोट डिफाइन करेंगे, और जो उसके बाद हमारा फर्स्ट एलिमेंट है उसको लेफ्ट यानी कि आई, और जो लास्ट एलिमेंट है उसको राइट यानी कि जे, यहाँ पे हम जो उसको असाइन कर देंगे। उसके बाद हमें जो यहाँ पे हमने असाइन करने के बाद लिस्ट मिली ये। अब उसके बाद हमें सबसे पहले क्या करना है, हमें जो आई की वैल्यू है उसको इंक्रीमेंट करते जाना है। तब तक हमें इंक्रीमेंट करते जाना है जब तक हमारी जो 5 की वैल्यू है वो हमारी जब तक स्मॉल ना हो जाए हमारे लेफ्ट साइड से, जो हमारी आई से जब तक 5 पायोट की वैल्यू स्मॉल ना हो जाए तब तक हमें इंक्रीमेंट करते जाना है। तो हम इंक्रीमेंट करते जाएंगे 8 तक। जब 8 पे जब पहुंचेंगे तो हमें यहाँ पे देखने को मिला कि 8 जो हमारा हो जाता है 5 से बड़ा, तो हम यहाँ पे लेफ्ट पोजीशन हमारा स्टॉप हो जाएगा। अब राइट साइड का हम डिक्रीमेंट करेंगे तब तक जब तक हमारी जो राइट साइड की वैल्यू स्मॉल ना हो जाए 5 से। तो यहाँ पे 2 पे जब हम पहुंचे तो यहाँ हमने देखा कि हमें जो राइट साइड वैल्यू है वो स्मॉल हो गई और स्टॉप हो गया। स्टॉप होने के बाद हम ये कंडीशन देखेंगे कि अगर जो लेफ्ट साइड की वैल्यू है वो हमारी लेफ्ट की वैल्यू अगर ग्रेटर आती है राइट से, तो हम वहाँ पे क्या होगा, हमारे स्वैपिंग लग जाएगी। तो यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड की वैल्यू हमारी 8 है और राइट साइड की वैल्यू हमारी 2 है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमारा इन दोनों की स्वैपिंग हो जाएगी। जब स्वैपिंग हो जाएगी तो यहाँ पे क्या होगा, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ा हमने यहाँ पे स्वैपिंग के बाद हमारे पास नई लिस्ट जो जनरेट हुई ये जनरेट हुई। हमारे लेफ्ट और राइट की पोजीशन सेम रहेगी, हमारी वैल्यूज केवल वहाँ पे स्वैप हुई। उसके बाद क्या करेंगे, हमारी जो फिर से हम जो लेफ्ट की आगे की ओर इंक्रीमेंट करेंगे। जब हम आगे की ओर इंक्रीमेंट फिर तब तक करेंगे जब तक हमारी 5 से वैल्यू बड़ी ना मिल जाए। तो हमारी लेफ्ट साइड मूव करते हुए इंक्रीमेंट करते हुए पहुंची 6 पोजीशन पे। 6 पोजीशन पे पहुंचते हुए हमें पता चला कि जो 6 है वो 5 से बड़ा है, तो हमारा देखिए 6 पे लेफ्ट की वैल्यू स्टॉप हो गई। फिर उसके बाद हम राइट को जब डिक्रीमेंट करेंगे, हम तब तक डिक्रीमेंट करेंगे जब तक 5 से वैल्यू हमारी छोटी ना मिल जाए। तो मैं यहाँ पे जो 4 है ये 5 से हमारा छोटा हो गया, तो मैं यहाँ पे राइट स्टॉप हो गया, राइट स्टॉप हो गया। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि राइट की जो वैल्यू है वो लेस हो जाती है यहाँ पे लेफ्ट से। हमें जब ये कंडीशन मिल जाती है तो हमें राइट को पायोट से स्वैप करना है। अभी हम आई और जे को स्वैप करते थे, लेकिन अब जब ये कंडीशन हमें दूसरी वाली मिलती है तो हम यहाँ पे राइट साइड की वैल्यू को पायोट से हम यहाँ पे स्वैप करेंगे। हमने जब राइट साइड की वैल्यू को पायोट से स्वैप किया तो हमारे पास नई लिस्ट जनरेट हुई, ये नई लिस्ट जनरेट हुई। अब यहाँ पे एक चीज़ देखने को आपको मिली कि जो 5 के पहले के जितने एलिमेंट हैं वो सभी छोटे हैं और बाद के एलिमेंट जो हैं वो सभी बड़े हैं। तो हमें ये पता चलता है कि 5 की पोजीशन यहाँ पे करेक्ट है। जैसे आप किसी लाइन में खड़े हैं, अगर आपका रोल नंबर 10 है, आप 10th position पे खड़े हैं, तो आपको पता चल गया भाई मैं तो अपने सही पोजीशन पे खड़ा हूँ, आगे पीछे वाले अपना पोजीशन सही करें, उनको अरेंज करना है, मेरे से कोई मतलब नहीं है। तो ये हो गया। फिर इसके बाद दो लिस्ट बढ़ गई, आगे की और पीछे की दो लिस्ट यहाँ पे बढ़ गई। इन दोनों की जब लिस्ट बढ़ गई तो अब यहाँ पे क्या होता है ये देखते हैं। In the left sub list as there are no smaller number than the pivot, left keep on moving the next and stop at the last number as the right is smaller, right stop at same position. Now left and right both are equal, so swap pivot and pivot with right. यहाँ पे देखने को ये मिलेगा कि जो हमारी लेफ्ट है, लेफ्ट सीधा पहुंच जाएगी राइट पे, हमारी यहाँ पे राइट पे सीधा वैल्यू मिल जाएगी। और जितनी भी ये वैल्यू है पायोट से कोई वैल्यू ये हमारी बड़ी मतलब है ही नहीं, तो ये मूव आगे की ओर करेगा ही नहीं, क्योंकि वन वैल्यू जो पायोट से हमारी है स्मॉल है, तो राइट हमारे भी पोजीशन यहीं पे रहेगा और लेफ्ट भी यहीं पोजीशन पे रहेगा। और यहाँ पे ये देखने को मिलेगा कि जो राइट साइड की वैल्यू है वो जो हमारी लेफ्ट साइड से इक्वल हो जाएंगी, राइट लेफ्ट दोनों एक पोजीशन में है और दोनों की वैल्यू इक्वल हो जाएगी। तो हमारी राइट जो फिर से क्या होगा, राइट और पायोट हमारा यहाँ पे स्वैप हो जाएगा। राइट स्वैप हो गया पायोट से और 4 आ गया अपनी पोजीशन पे और 1 आ गया 4 की पोजीशन पे। इसी तरह हम जब नेक्स्ट सेकेंड लिस्ट में चलेंगे तो हम भी यहाँ पे देखने को मिला कि हमने 6 पायोट है और लेफ्ट हमारा जो 8 पे बैठा है, लेफ्ट अब ये 6 से बड़ा है नहीं तो ये भी मूव नहीं करेगा, और इधर कोई एलिमेंट छोटा है नहीं तो ये भी कहीं मूव नहीं करेगा। और यहाँ पे कंडीशन भी हमें क्या मिलती है, लेफ्ट हमारा ग्रेटर है राइट से। हमारा यहाँ पे कंडीशन क्या मिल गई, लेफ्ट होता है हमारा राइट से ग्रेटर। तो जब लेफ्ट राइट से ग्रेटर होता है तो पायोट तो हमने इसको ले लिया इस लिस्ट में, हमने यहाँ पे पायोट ले लिया, ये तो अपने नंबर पे यहाँ पे बैठा है। जब लेफ्ट अगर ग्रेटर रहता है राइट से तो हम क्या करते हैं, दोनों को स्वैप करते थे। तो ये देखिए यहाँ पे हम इन दोनों को स्वैप कर दिया 7 और 8 से, यहाँ पे दोनों 7 और 8 हमारा स्वैप हो गया। तो ये हमारे इधर की लिस्ट तो कंप्लीट हो गई, हमने 7 और 8 को स्वैप कर दिया एक दूसरे से। हम इधर आए तो इधर हमें क्या मिला, फिर से हम यहाँ तक की लिस्ट खत्म हो गई, 3 एलिमेंट बचे। फिर से हमने पायोट लिया 1 पे, पायोट हमारा 1 हुआ, लेफ्ट हमारा 3 हुआ और राइट हमारा 2 हुआ। तो यहाँ पे लेफ्ट की वैल्यू हमारी बड़ी मिल गई, ये भी यहीं पे स्टॉप रहेगा, राइट भी हमारा यहीं पे स्टॉप रहेगा, और यहाँ पे लेफ्ट की वैल्यू हमारी ग्रेटर है राइट से, तो फिर से इन दोनों में हमारे यहाँ पे स्वैपिंग हो जाएगी। तो ये हमारा यहाँ पे लिस्ट टोटली जो सॉर्टेड लिस्ट हमें यहाँ पे मिल जाएगी। तो ये कंप्लीट हुआ हमारा जो क्विक सॉर्ट। इसके बाद हमें क्या करना है, हमारा आता है इसके बाद merge sort. merge sort देखते हैं।
स्टेप 1 हमारा क्या कहता है, सबसे पहला स्टेप जो हमारा है, find the middle index of the array divide into two half m equal to I plus r by 2। हमें सबसे पहले मिडिल जो एरे जो इंडेक्स है उसको फाइंड करना है। Step 2 call merge sort for first half, हमें फर्स्ट हाफ के लिए जो merge sort को कॉल करना है। स्टेप 3 में call merge sort for second half, हम सेकेंड हाफ के लिए merge sort अप्लाई करेंगे। And recursively merge the two half element in sorted manner so that only sorted left array is to be left. यहाँ पे एग्जांपल हम ले लेते हैं, हमारे पास एग्जांपल है, हमारे पास एलिमेंट जो है 38, 27, 43, 3, 9, 82 एंड 10। यहाँ पे ये हुआ, हमें क्या करना है, हम इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। हम पहुंच गए सीधा अपने एग्जाम्पल में। सबसे पहले क्या करना है हमें, सबसे पहले हमने एक एरे लिया, हम इसके इंडेक्स को का मिडिल इंडेक्स ढूंढेंगे। हम इसका मिडिल इंडेक्स जब ढूंढेंगे तो हमें यहाँ पे जब मिडिल इंडेक्स मिलेगा तो सबसे हमें यहाँ पे देखिए, हम मिडिल इंडेक्स आप बोल सकते हैं या मिडिल एलिमेंट ढूंढ लें। हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमने फार्मूले से मिडिल इंडेक्स ढूंढा और इसको दो पार्ट में डिवाइड किया। दो पार्ट में डिवाइड किया तो हमें यहाँ पे 7 एलिमेंट है, 7 एलिमेंट है तो हमें क्या करना है, जो प्रायोरिटी फर्स्ट जो साइड को होगी, जो लेफ्ट साइड होगा उसको हमें प्रायोरिटी ज़्यादा देनी होगी, क्योंकि हम जब अभी ट्री में जब स्टडी करेंगे तो वहाँ पे हमें ये देखने को मिलेगा हम लेफ्ट साइड को प्रायोरिटी पहले देते हैं। तो हम लेफ्ट साइड में 4 एलिमेंट रख दिए और राइट साइड में हमने 3 एलिमेंट यहाँ से डिवाइड कर दिया। डिवाइड करने के बाद हम क्या करेंगे, फिर से इन दोनों तरफ में फिर से डिवीजन लाएंगे, फिर से मिडिल एलिमेंट ढूंढ के इन दोनों को डिवाइड किए। हमने यहाँ पे मिडिल जो एरे था उसको ढूंढ के यहाँ पे हमने दोनों को डिवाइड किया। यहाँ पे 2 एलिमेंट इधर बांट दिए, 2 एलिमेंट इधर, और इनमें हमने क्या किया, फिर से 2 में 2 में यहाँ डिवाइड कर दिया। फिर से हम क्या करेंगे, इन दोनों को डिवाइड करेंगे, इन दोनों को डिवाइड करेंगे, इन दोनों को डिवाइड करेंगे, और ये तो सिंगल है, हमें इसे तब तक डिवाइड करते रहना जब तक हर एक एलिमेंट सिंगल एलिमेंट ना हो जाए। जो लिस्ट में जब तक सिंगल एलिमेंट की लिस्ट पूरी ना बन जाए तब तक हमें इन्हें क्या करना है, डिवाइड करते जाना है। फिर उसके बाद क्या करना है कि जो दो एलिमेंट एक पेरेंट से थे, जो इन दोनों, ये अगर देखा जाए तो इन दोनों के पेरेंट का जो ये है, इन दोनों के जो एलिमेंट थे उन दोनों को हमें कंपेयर करना है। अगर फर्स्ट वाला एलिमेंट हमारा ग्रेटर आता है सेकंड से तो हमें स्वैपिंग करना है। हमने स्वैप कर दिया, 27 लिखा, 38 लिखा। यहाँ पे भी हमने वही सेम पोजीशन लगाई, 43 ग्रेटर है 3 से, हमने यहाँ पे भी स्वैपिंग किया। हमारा यहाँ पे कंडीशन फॉल्स होती है, 9 हमारा ग्रेटर नहीं होता 82 से, तो हमने यहाँ पे स्वैपिंग नहीं लगाई। और 10 तो सिंगल है, हमने सिंगल इसको इसी तरह रख दिए क्योंकि सिंगल को छेड़ना कोई मतलब नहीं होता। तो यहाँ पे समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाहता हूँ, ये हुआ यहाँ पे। अब उसके बाद क्या करना है, अब ये दो हुए, ये अगर देखिए ये जो ये इधर से यहाँ पे लेफ्ट सब लिस्ट है और राइट सब लिस्ट है, तो अब हम इन दोनों को हम देखेंगे। इन दोनों को देखा जाए तो ये भी एक जनरेशन से यहाँ से आए हुए हैं, तो हम इन दोनों को अब कंपेयर करेंगे, इन दोनों को मर्ज करेंगे।
merge sort, अभी merge sort में बेसिकली क्या करना है, मर्ज करते समय हमें सॉर्टिंग करना है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले हम एक एलिमेंट ले लेते हैं। हमने एलिमेंट एक लिया, हमने 3 लिया, 3 लिया। इसके बाद हमें क्या करना है, हम कंपेयर करेंगे सेकेंड लिस्ट से। सेकेंड लिस्ट का एलिमेंट अगर बड़ा आता है तो हम उसको फिल कर देंगे 27। फिर उसके बाद उसी एलिमेंट का जो 38 आता है हम उसको फिल करेंगे और उसको फिल करने के बाद उसको कंपेयर करेंगे इसके एलिमेंट से। जब तक ये यहाँ पे देखिए, अगर इस एलिमेंट के बाद ये एलिमेंट हमारा अगर स्मॉल आ जाता तो हम सेकेंड लिस्ट में चले जाते हैं, लेकिन यहाँ पे हमें क्या हुआ कि 3 के बाद 27 आया और 27 के बाद जब हम 38 में गए तो हमें यहाँ पे इससे बड़ा मिला, तो हम फिर से 38 पुट किए। फिर हमारे पास लास्ट एलिमेंट बचा 43। हमने इसको एक आप ऐसे Linear search के थ्रू भी आप यहाँ पे पुट कर सकते हैं कि आपको मेनली प्रेजेंट करना आना चाहिए और मेथड आपको आना चाहिए। प्रोग्राम में मेथड को भी ज़रूरी होता है, लॉजिक जो होता है वो भी आना ज़रूरी होता है। इसी तरह हम यहाँ पे गए, हमने यहाँ क्या किया, 9 को पुट किया, 9 को और 10 को कंपेयर किया। हमने यहाँ पे 9 पहले पुट किया, फिर 10 हमारा आया, 10 को पुट किया, 10 और 82 को कंपेयर किया, हमारा 10 जो स्मॉल आया हमने 10 को पुट किया और फिर हमारा 82 यहाँ पे पुट हो गया। अब हमें यहाँ पे दो सब लिस्ट मिल गए, हमें एक इधर लेफ्ट साइड के और एक राइट साइड की जो सब ट्री का पार्ट है वो हमें यहाँ पे मिल गया। तो अब यहाँ पे हम लोग सब merging sort, basically merging sort का हम यहाँ पे थोड़ा सा आपको लॉजिक समझाते हैं कैसे merge sort यहाँ पे वर्क करता है। हमें क्या करना है, हम फर्स्ट एलिमेंट इसका लेंगे, हमारा जो लिस्ट 1 है, और फर्स्ट एलिमेंट सेकंड का लेंगे। हम इन दोनों को कंपेयर करेंगे, इन दोनों को कंपेयर करेंगे तो जो स्मॉल वैल्यू होगी हम उसको सबसे पहले पुट किए, हमने पुट किए हैं। जिस लिस्ट का एलिमेंट पुट हो जाएगा, जो हमें अगर यहाँ पे पोजीशन थी तो हम इसके बाद नेक्स्ट में बढ़ जाएंगे, जो वैल्यू हमें पुट हो गई तो हम उसके बाद नेक्स्ट वैल्यू में उसी लिस्ट में बढ़ जाएंगे। हम उस लिस्ट में जब नेक्स्ट में पहुंचे हम 27 और 9 को कंपेयर किए, क्योंकि 9 तो पुट नहीं हुआ, तो हमने 27 और 9 को जब कंपेयर किया तो 27 और 9 में 9 स्मॉल है, हमने 9 को यहाँ पे पुट किया। ये पुट हो गया तो हम पहुंचे 10 पे। 10 और 27 को जब हमने कंपेयर किया, 10 स्मॉल, हमने 10 पुट किया। फिर इसके बाद हम पहुंचे 82 में। 82 में जब पहुंचे और 82 27 को कंपेयर किया तो हमारा 27 स्मॉल आया। फिर उसके बाद हम पहुंचेंगे 38 पे। 38 और 82 को जब हम कंपेयर करेंगे, 38 हमारा स्मॉल आता है, हम 38 को पुट कर दिए। फिर 82 और 43 को जब कंपेयर करेंगे 43 स्मॉल आता है और 43 को हम पुट करेंगे, उसके बाद हम यहाँ पे 82 को पुट कर देंगे। इसी तरह इन दो लिस्ट को भी हम यहाँ पे कंपेयर करके लिखेंगे। ये लॉजिक बेसिकली इसी तरह लॉजिक बनता है हमारा। जब तक एक लिस्ट का वैल्यू पुट होती जाएगी आगे हम बढ़ते जाएंगे, जैसे ही वो हमारी कंडीशन फॉल्स आती है वो ग्रेटर वैल्यू हो जाती है, तो हम वहाँ से उस लिस्ट में स्टॉप होकर नेक्स्ट लिस्ट की वैल्यू को पुट करते हैं। तो ये हमारा हुआ क्या, जो हमारा merge sort हुआ। बेसिकली इसका जो टोटल यहाँ पे अगर लॉजिक देखा जाए तो इतने से ही यहाँ पे लॉजिक बनता है, बेसिक जो लॉजिक होता है, जो इंपॉर्टेंट लॉजिक होता है। अब हम देखते हैं हमारा मैक्स हीप और मिन हीप क्या होता है, क्योंकि हम लोग यहाँ पे heap sort देखने जा रहे हैं। तो उससे पहले हमें सबसे पहले ये जानना जरूरी होगा कि मैक्स हीप क्या होता है और मिन हीप यहाँ पे होता क्या है। तो मैक्स हीप बेसिकली क्या होता है, मैक्स हीप में हमेशा क्या होनी चाहिए, जो रूट नोड की वैल्यू होनी चाहिए वो हमेशा सबसे बड़ी होनी चाहिए। हमेशा जो रूट नोड की वैल्यू सबसे बड़ी होनी चाहिए, वो चाहे नोड हो या रूट नोड हो। ये जैसे अगर देखें तो इस नोड में इसके जो चिल्ड्रेन, जो फादर की वैल्यू है वो ग्रेटर है चिल्ड्रेन से। इस नोड में देखें तो इसके चिल्ड्रेन से इस फादर की वैल्यू ज़्यादा है इन दोनों में। यहाँ पे अगर देखें तो इधर भी फादर से वैल्यू चिल्ड्रेन से यहाँ पे ज़्यादा है। तो ये हमारा होता है मैक्स हीप। अगर वैल्यू ज़्यादा नहीं होती तो हम यहाँ पे स्वैपिंग मेथड से इसको मैक्स हीप में फॉर्म करते हैं। अभी हम आगे देखेंगे कैसे हम मैक्स हीप फॉर्म करेंगे और कैसे हम heap sort को सॉल्व करते हैं। मिन हीप जो होता है, मिन हीप में हम जो रूट सबसे वैल्यू हम छोटी लेते हैं, जो हमारा रूट नोड होता है वो सबसे पूरे ट्री की जो वैल्यू होगी सबसे छोटी वैल्यू होती है, और जो फादर की वैल्यू होती है यहाँ पे चिल्ड्रन से कम होती है। देखिए अगर किसी भी आप सब ट्री में देखेंगे तो फादर की वैल्यू सब में आपको छोटी ही देखने को मिलेगी। ये होता है हमारा मैक्स और मिन हीप। अब चलते हैं हम heap sort में, अपने heap sort होता क्या है। हम सबसे पहले heap sort की डिफिनीशन देखते हैं। The heap sort algorithm is to be arrange a list element in ascending order is performed using following step. Ascending order में करना है तो ये स्टेप हम यहाँ पे फॉलो करते हैं। Construct a binary tree with the given list of element. Construct करना है हमें यहाँ पे बाइनरी ट्री, आपको बाइनरी ट्री फॉर्म करना आना चाहिए। हम यहाँ पे भी थोड़ा बात कर लेंगे। अगर आपको और डीपली बाइनरी ट्री पढ़ना है तो आप चैनल पेज पर जाकर एक एक्स्ट्रा वीडियो देख सकते हैं। फिर क्या करना है, transform binary tree into max heap. हमें क्या करना है, जो बाइनरी ट्री है उसको मैक्स हीप में कन्वर्ट करना है। फिर हमें delete root node from the max heap, हमें जो मैक्स हीप से रूट नोड को डिलीट करना है using heapify method. Repeat the same until the min heap become empty. मतलब जो यहाँ पे ये मिन जो यहाँ पे पुट है ये मिन नहीं रहेगा, यहाँ पे मैक्स रहेगा, क्योंकि हम यहाँ पे मैक्स की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा इसको करेक्शन कर लीजिएगा, आप यहाँ पे हमारा मैक्स होगा। डिस्प्ले the sorted list, हमारी जो लिस्ट होगी वो डिस्प्ले हो जाएगी, जो सॉर्टेड लिस्ट होगी वो हमारी यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगी। हम यहाँ पे एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। हमने यहाँ पे क्या किया, हमने एक लिस्ट कंपेयर ले ली, हमने लिस्ट ले ली 82, 90, 10, 12, 15, 77, 55, 23। हमने यहाँ पे लिस्ट की, हमने लिस्ट ली, हमने इसको हीपीफाई मेथड से मैक्स हीप बना लिया। मैक्स हीप और मिन हीप का अगर आपको बेसिक नॉलेज नहीं है तो आप चैनल पेज पर जाके मैक्स हीप और मिन हीप बनाने का हीपीफाई मेथड से देख सकते हैं, क्योंकि वो ही एक लेंदी वीडियो थोड़ा सा है। तो यहाँ पे हम इसको एक वन शॉट वीडियो का पर्पज़ है यहाँ, तो इसलिए हम उसको ज़्यादा यहाँ पे डिफाइन नहीं करेंगे। तो हमने यहाँ पे क्या किया, हीपीफाई मेथड से इसको जो हमारे पास पहले हमने बाइनरी ट्री बनाया, बाइनरी ट्री ईजिली जैसे हम बनाते हैं, बाइनरी ट्री को थोड़ा मैं बात कर लेता हूँ। हम सबसे पहले 80 जो फर्स्ट एलिमेंट को रूट नोड लेंगे, फिर उसके लेफ्ट साइड में सेकेंड वैल्यू पुट करेंगे, राइट में सेकंड वैल्यू पुट जो थर्ड वैल्यू पुट करेंगे, फिर हम जो लेफ्ट साइड के जो चिल्ड्रेन है उसमें नेक्स्ट वैल्यू पुट करेंगे, उसकी राइट में, इसी तरह हम जो ट्री बनाते चले जाएंगे। फिर हम इसको हीपीफाई मेथड से मैक्स हीप में कन्वर्ट कर लेंगे। मैक्स हीप में कन्वर्ट करने के बाद हमें जो रूट नोड की वैल्यू मिलेगी 90 मिलेगी। ये रूट नोड की वैल्यू 90 मिलेगी, तो हमें क्या करना है, रूट नोड की वैल्यू को डिलीट करना है। रूट नोड की वैल्यू को डिलीट करने के लिए हमें ये ज़रूरी होता है कि हम उसकी जगह कोई वैल्यू लाते हैं, तो हमारी जो लास्ट वैल्यू होती है हम उसको उसकी जगह पुट करेंगे। हमने क्या किया, इसको 92 को डिलीट करने के लिए सबसे पहले हमने इन दोनों में स्वैपिंग की। स्वैपिंग किया तो हमारा जो हमने स्वैपिंग करने के बाद हमें क्या हुआ कि एक जो लिस्ट मिलेगी 90 डिलीट करने के बाद एक हमारे पास जो ट्री बनेगी ये ट्री बनी। 90 हमने डिलीट किया और हमारे पास इस देखिए यहाँ पे लिस्ट में हमने इसको 90 को थोड़ा सा डार्क मोड में लिख दिया कि जिससे आपको 90 यहाँ पे डिलीट, हमने यहाँ पे 90 को लास्ट में डिलीट करके लिख दिया। उसके बाद हमें पास ये नई ट्री जनरेट हुई। नई ट्री के बाद हम क्या करेंगे, फिर से हम यहाँ पे हीपीफाई मेथड लगाएंगे। हीपीफाई मेथड लगाने के बाद हम इसका जो रूट नोड है मैक्स हीप यहाँ पे बना के हम रूट नोड को फिर से यहाँ से डिलीट करेंगे। रूट नोड को डिलीट करने के लिए हमको क्या करना होगा, जो लास्ट एलिमेंट होगा ट्री का हम उसको यहाँ पे पुट करेंगे। हमारा लास्ट एलिमेंट ट्री का 55 है, तो हमने यहाँ पे देखिए 55 को पुट किया और हमने 82 को डिलीट किया। ये देखिए हमने यहाँ पे भी 82 को डिलीट करके लास्ट में लिख दिया। फिर से हमने हीपीफाई मेथड से इसको मैक्स हीप बनाया। मैक्स हीप बनाने के बाद फिर से हमें रूट नोड को डिलीट करना है। रूट नोड को डिलीट करने के लिए हमें उसके जगह 10 को जो रिप्लेस करना होगा। हमने 10 को रिप्लेस किया और यहाँ पे हमने देखिए हमें 77 हमारा डिलीट होकर लिस्ट में यहाँ पे आ गया है। हमारे पास इतने एलिमेंट डिलीट हो चुके हैं। नई लिस्ट हमारे पास ये जनरेट हुई जिसको हमने हीपीफाई मेथड से मैक्स हीप में कन्वर्ट किया। मैक्स हीप में कन्वर्ट करने के बाद हमारे पास क्या हुआ, हम फिर से 55 को डिलीट करेंगे और जो लास्ट नोड है उसको हम वहाँ पे रिप्लेस करेंगे। लास्ट नोड को हमने यहाँ पे 15 को रिप्लेस किया और हमने जो 55 है उसको यहाँ पे देखिए डिलीट करके लास्ट में लिख दिया। फिर उसके बाद फिर से हम हीपीफाई मेथड लगाएंगे, हम उसको मैक्स हीप में कन्वर्ट करेंगे, फिर से रूट नोड डिलीट करेंगे और रूट नोड डिलीट करने के बाद हमारे पास ट्री बचेगी ये। और ये ट्री बचने के बाद हमने ये देखिए यहाँ पे क्या किया, हमने जो 3 था हमने रूट नोड उसको डिलीट कर दिया। जितने भी रूट नोड बनते जाएंगे उनको हम डिलीट करके लास्ट की ओर जो स्वाइप करके उनको लिस्ट से हम बाहर करते जाएंगे। फिर हमने यहाँ पे हीपीफाई मेथड लगाया, हम मैक्स हीप फिर से बनाया हमने, फिर यहाँ से रूट नोड को डिलीट किया और रूट नोड को डिलीट करने के बाद हमने यहाँ पे 15 लिखा। हमने वहाँ पे क्या किया, फिर से हमने मैक्स हीप में कन्वर्ट किया, हमने 12 रूट नोड को हमने यहाँ पे 12 लिख दिया और लास्ट एलिमेंट हमारे पास बचता है तो हमने इसको फिर से लास्ट पे यहाँ पे लिख दिया। ये हमारा क्या होता है, जो हमारा हीपीफाई मेथड से हमारा जो आता है heap sort, इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। इसमें कई कंडीशन यूज होती है। हमारी बाइनरी ट्री आपको बनाना आना चाहिए, आपको मैक्स हीप में कन्वर्जन आपको आना चाहिए, तो ये चीज़ें आपको आना जरूरी होता है heap sort के लिए। अब हम चलते हैं अपना रेडिक्स सॉर्ट। रेडिक्स सॉर्ट क्या कहता है, हमारा क्या स्टेप 1 होता है, define 10 queue each representing bucket of 0 to 9। हमें यहाँ पे क्या करना होता है, हमें 10 बकेट डिफाइन करना होता है। हम यहाँ पे 10 बकेट बनाएंगे जिनके इंडेक्सिंग हम 0 से 9 तक करेंगे। Consider the last significant digit at each number list is to be sorted. हमें लीस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट सबसे पहले कंसीडर करना है जिसको हमें सॉर्ट करना है। Insert each number into their respective queue based on the least significant. हमें लीस्ट सिग्निफिकेंट के बेस पे हमें वैल्यू को इंटर करना है। इसी तरह हम जब क्या कहें, group all the number from Q2 0 Q2 0 Q0 to Q9 in order to there have inserted their respective queue. Repeat step 2 and 3। Step 3 based on the next least significant. हमें उसके बाद नेक्स्ट लीस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट देखनी है। तो हम यहाँ पे देखते हैं सीधा जो एग्जाम्पल है, हम यहाँ पे एग्जाम्पल पहुँचते हैं। हमने सबसे पहले हमारे पास जो एरे दिया गया है, एरे हमारे पास है 82, 901, 100, 12, 150, 77, 55, 23, ये एरे दिया गया है। हमें क्या करना है, हमें 0 से 9 तक मतलब 10 क्यू, हमें 10 बकेट यहाँ पे हमें बनाना है। हमें यहाँ 10 बकेट बना लिए हैं जिनका हमने Q0 से Q9 तक नाम रख दिया। हमें क्या करना है, सबसे पहले हम लीस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट देखेंगे। लीस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट मतलब वंस डिजिट देखेंगे और वंस डिजिट की बेस पे हम क्यूज में जो हमारे पास बकेट्स हैं उनमें वैल्यू को पुट करते जाएंगे। तो हमारे पास जो लीस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट में हम देखेंगे यहाँ पे 2 है तो हम इसको यहाँ पे हमारे पास न्यू लिस्ट जनरेट हुई, हमने यहाँ से लिस्ट स्टार्ट किया। हमारे पास 2 है तो हमने इसको Q2 में डाला, 1 है तो Q1 में डाला, 0 है तो Q0 में डाला, 2 है तो Q2 में डाला, 0 है तो Q0 में डाला, 7 है तो Q7 में डाला, फिर 5 है तो हमने 5 में डाला और 3 है लास्ट में तो हमने 3 पे डाला। तो ये हमें हुआ, हमने इसको Q में जो हमारे बकेट्स हैं इनमें ये नंबर्स को हम लीस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट की बेस पे पुट कर दिए। उसके बाद हम क्या करना है, इन नंबर्स को हमें निकालना है। इन नंबर्स को हमें शुरू से ही निकालना है। पहले जो पहला वाली बकेट है पहले उसे पूरी तरह खाली करना है, फिर दूसरी बकेट हमें क्रमशः खाली करना है। हम इसको अब खाली करेंगे, हम इसको खाली करेंगे। हमने ये देखिए हमारे पास लिस्ट नहीं मिल जाएगी नंबर खाली करने के बाद। अब हमने फर्स्ट जो लीस्ट सिग्निफिकेंट मतलब वंस डिजिट को हमने सॉर्टेड कर लिया। उसके बाद हमें जो टेंस की डिजिट मतलब नेक्स्ट लीस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट है, जो टेंस प्लेस वाइज डिजिट है, हमें उसको देखना है। हम जब उनको सब में देखेंगे तो यहाँ पे 0 मिलेगा तो हमने 0 में पुट किया, 100 को 5 मिला 5 में पुट किया, 1 मिला 1 में, 2 मिला तो हमने 2 में, 3 5 मिला हमने 5 में पुट किया, 7 मिला हमने 7 में। जो हमारा टेंस की डिजिट है उसकी बेस पे हम सभी बकेट में इसको फिल कर दिए। फिर से हम उसको सेम उसको निकालेंगे, पहले एक पहला बकेट खाली करेंगे, फिर दूसरा बकेट खाली करेंगे और नई लिस्ट हमें यहाँ पे जनरेट हो जाएगी। फिर हमारा जो वंस और टेंस हो गया तो इसके बाद हम जाएंगे हंड्रेड्स पे, क्योंकि हमें यहाँ पे जो डिजिट दी गई हैं इनकी जो 3 डिजिट नंबर दिए गए हैं, तो हम यहाँ पे क्या चलेंगे वो टेंस जो 100 तक जो जाएंगे, हमारे पास 3 डिजिट्स वैल्यू हैं तो हम यहाँ पे 100 जो प्लेस तक हम यहाँ पे सॉर्टिंग करेंगे। हम फिर से इसको बेस पे इसको क्या करेंगे, हम यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे। हमें यहाँ पे देखेंगे कि जो 100 प्लेस पे यहाँ पे 1 है तो हमने Q1 में डाला, 100 प्लेस पे 9 है तो हमने Q9 में डाला, और इन सब में इन दोनों में हमारे पास Q जो 100 प्लेस पे कोई वैल्यू नहीं मतलब 0 है तो हमने इनको 0 में डाला। वह जो 150 हमारे पास 1 है तो हमने Q1 में डाला, और इसी तरह इन तीनों में कोई वैल्यूज़ नहीं है टेंस प्लेस पे तो इन तीनों को हमने जो जैसे लिस्ट में थे उसी तरह हमने Q0 में पुट कर दिया। फिर से हम इन जब एलिमेंट्स को बाहर निकालेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि ये जो लिस्ट मिलेगी आपको सॉर्टेड फॉर्म में मिलेगी। अगर आप इसको आपके पास 4 डिजिट के नंबर होते हैं तो आपको फिर 1000 प्लेस तक आपको फिर एक स्टेप और करना पड़ता। तो ये इस तरह हमारा जो होता है जो रेडिक्स सॉर्ट, ये इसको हम लोग बकेट सॉर्ट भी बोलते हैं, तो ये हमारा कंप्लीट होता है। इसके बाद हम लोग जाते हैं Hashing मैकेनिज्म पे। Hashing भी आना बहुत ज़रूरी होता है, तो हम लोग यहाँ पे देखेंगे Hashing क्या होता है। In hashing an array data structure called hash table is used to store data. एक हमारे पास हैश टेबल होता है, हम उसको यूज करते हैं डाटा को स्टोर करने के लिए। Based on the hash key value data item inserted to the hash table. जो हमारे पास एक हैश की होती है, हम उसके बेस पे किसी डाटा को हम उसमें इनपुट करते हैं। हैश की वैल्यू क्या होती है? Hash key value is special value that serve as index for the data item. It indicate where the data item should be sorted in the hash table. Hash key value is generated using hash function. Hash की जो हमारी बनती है वो हैश फंक्शन के बेस्ड पे जो बनती है। अभी हम देखते हैं हैश की हम कैसे यहाँ पे जनरेट करते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे Hashing के 3 मेथड दिए गए हैं। Hashing हमारा सबसे पहले मेथड जो आता है डिवीजन मेथड आता है। हमारे पास डिवीजन मेथड आता है तो यहाँ पे सबसे पहले देखना ये रहता है कि अगर आपके पास, अगर जैसे यहाँ पे हमने कोई लिस्ट हम ले लेते हैं, हमारे पास जो टेबल ऑफ लिस्ट हमारे पास है ये है, हमारे पास ये टेबल लिस्ट है, हमने यहाँ पे क्या करना है, हमको इनमें पुट करना है। तो यहाँ पे हमें क्या होता है कि हम किसी एलिमेंट, जैसे हमारे पास यहाँ पे एग्जाम्पल में दिया गया 52, 68, 99, 84, ये वैल्यूज़ हमें यहाँ पे दी गई हैं। तो हमें क्या करना है, हमें इसकी साइज क्या दी गई है, 10 दी गई है। अगर साइज 10 दी जाती है तो हमें इसके जो साइज होंगे 0 से 9 तक हमारे पास जो इंडेक्सिंग होगी वो होगी 0 1 2 3 4 5, मतलब ये 9 तक जाएगा। अगर ये 100 साइज दे देता तो ये 99 तक जाएगा, 1000 देगा तो ये हमारा 999 तक जाएगा। तो मतलब 0 से 9 तक हमारा जो हमारी जितनी भी जो दिया रहेगा जितना भी साइज -1 तक हमें जो टेबल की साइज लेनी होती है। हम यहाँ पे जो डिवीजन मेथड में होता है बेसिकली क्या होता है, जैसे हमारा 52 है तो हम इसको क्या करें, हमने साइज 10 दिया है तो हम इसको क्या करेंगे, जो हमारी एच की होगी हैश की जिसे हम लोग बोलते हैं, हम उस रिकॉर्ड, हमारा रिकॉर्ड 52 है उसको हम लोग डिवाइड करेंगे 10 से। हमने 10 मतलब 52 मॉड 10 किया तो हमारे पास रिमाइंडर कितना आता है 2, तो हम इसको, ये हमारा 2 है तो हम यहाँ पे पुट कर देंगे, लिस्ट जो हमारी लिस्ट 2 है वहाँ पे हम पुट कर देंगे। 68 है, हम इसको डिवाइड करेंगे 10 से तो हमारे पास रिमाइंडर 8 आता है, तो हमारी यही होती है, हमारी जो रिमाइंडर वैल्यू मिलती है ये हमारी होती है एच की। हम इसको 8 वाली लिस्ट में पुट कर देंगे। इसी तरह हम 99 को हम मोड 10 करेंगे, हम इसको 9 में पुट करेंगे, और 4 को हम जो 84 आता है इसमें रिमाइंडर 4 आता है तो हम इसको 4 वाली लिस्ट में पुट कर देंगे। तो ये हमारा होता है डिवीजन मेथड। हमारे पास एक होता है मिड स्क्वायर मेथड कि मिड स्क्वायर मेथड क्या होता है ये चीज़ देखते हैं। मिड स्क्वायर मेथड बेसिकली क्या करते हैं, in this method firstly key is squared and then mid part of result is taken index. For example consider that we want to place a record, हमारे पास रिकॉर्ड है 3101 एंड साइज हमारा दिया है टेबल का 1000। तो यहाँ मैंने क्या पहले बताया था, अगर 1000 साइज दिया है मतलब 1000 साइज दिया है तो 0 से 999 तक इसका जो होगा मतलब 3 डिजिट चलेगा। अगर 4 डिजिट का एलिमेंट है तो यहाँ पे हमारा 3 डिजिट एलिमेंट तक देखेंगे। हम यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे, हम हमारे पास जो एग्जाम्पल, हमारे पास जो एलिमेंट पुट करना है वो 3101 है। हमें यहाँ पे इस मिड स्क्वायर का मतलब है कि हमें सबसे पहले इसका स्क्वायर करना है। हमने स्क्वायर किया, हमारे पास ये वैल्यू आ गई, ये वैल्यू आ गई। तो वैल्यू के बाद हमें क्या करना है, इसकी मिड की 3 डिजिट लेना है। इसकी मिड की 3 डिजिट मतलब 162, 162 मतलब एच की आप इसकी क्या आ जाएगी 162। मिडिल 3 डिजिट जो हमारी 162 थी ये हमारी आ गई इसकी इंडेक्सिंग। तो हमारी जो इंडेक्सिंग होगी यहाँ पे टेबल पे, ये पोजीशन हमारी जो जाएगी एच की H3101 की हमारी जाएगी by the mid square method से 162 पे हम इसको पुट कर देंगे। इसके बाद हमारा जो मेथड होता है डिजिट फोल्डिंग मेथड। जो डिजिट फोल्डिंग मेथड होता है इसको ये क्या होता है इसको भी हम यहाँ पे देखते हैं। In this method the key is divide into separate part and by using some simple operation these part are combined to produce a hash key. हम यहाँ पे बेसिकली ये जितने मेथड है यहाँ पे हैश की को ही फॉर्म करने के लिए किया जाता है। हमने क्या किया, हमारा एक रिकॉर्ड है ये है 12465512, then it will be divide in two part. हमें क्या करना है, इनको यहाँ जो डिजिट फोल्डिंग मेथड होता है इसको हम पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। जैसे 8 एलिमेंट हैं तो हम इसको 3 3 एलिमेंट्स में डिवाइड कर देंगे। हमने 3 एलिमेंट पहले डिवाइड किया 1 2 4, फिर 6 55, बाद में हमने क्या किया 12, हमारे पास एक एलिमेंट नहीं है तो हमने यहाँ 12 में डिवाइड किया।
हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब इन तीनों को ऐड कर देंगे। इन तीनों को जब ऐड कर देंगे, जैसे अगर यहाँ पे इसका साइज अगर दिया होता 2 डिजिट वाला तो हम यहाँ पे 2 2 में डिवाइड करते हैं, लेकिन यहाँ पे हमको साइज क्या के दे दिया गया है, 3 डिजिट का दे दिया गया है। जब 3 डिजिट का साइज दे दिया जाता है तो हमें 3 डिजिट में हमने शुरू से इसको डिवाइड करते हैं। यहाँ पे हमने डिवाइड किया तो हमारे पास ऐड करने पे आया 791। जब 791 आया तो हम फिर से इसको जो टेबल हमारा होगा, जो हमारी 791 की पोजीशन होगी, हम वहाँ पे इस वैल्यू को पुट कर देंगे। ये आता है हमारा डिजिट फोल्डिंग मेथड में। इसके बाद हमारे पास क्या है, आगे चलते हैं। हमारे पास आगे जो और हैं, हमारे पास कोलिजन क्या होता है, कोलिजन हम लोग देखेंगे। कोलिजन क्या, कोलिजन इन Hashing क्या होता है। When the highest value of key map to already occupied bucket, मतलब अगर हाईएस्ट, यहाँ बेसिकली इसको मैं ऐसे समझा देता हूँ, ये होता क्या है, यहाँ पे अगर कोई वैल्यू पहले से ऑक्यूपाइड होती है, अगर कोई वैल्यू ऑक्यूपाइड पहले से है, अगर किसी टेबल में हमने टेबल बना रखा है, उस टेबल में जैसे यहाँ पे हम ये टेबल की एग्जांपल लेते हैं, यहाँ पे अगर पहले से, अगर देखिए यहाँ पे एक 0, इसकी लास्ट डिजिट 0 700 है, 0, ये प्लेस पहले से ऑक्यूपाइड है, लेकिन हमें फिर से एक नेक्स्ट वैल्यू आ गई जिसकी लास्ट में हमें अगर रिमाइंडर आता है 10 से डिवाइड करने पे 0 आता है, तो यहाँ पे एक वैल्यू पहले से पुट है, तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, इसे बोलते हैं हम लोग कोलिजन। मतलब कि एक ही जगह पे हमारी दूसरी वैल्यू अगर फिर से वही सेम जो इंडेक्सिंग की आ जाएगी तब हम वहाँ पे क्या करेंगे। तो इसके लिए हमारे पास कुछ टेक्निक्स होती हैं जिसको हम लोग बोलते हैं Collision resolution टेक्निक। हम यहाँ पे technique are the technique use to resolving the handling the collision, जो कोलिजन होता है उसको हम लोग हैंडल करने के लिए यूज करते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे तीन टेक्निक जो Collision resolution टेक्निक होती हैं, वो हमारी होती है सेपरेट चेनिंग टेक्निक जो कहलाती है ओपन Hashing, और हमारी एक होती है ओपन एड्रेसिंग जिसे हम लोग क्लोज Hashing बोलते हैं।